नमस्कार, जय हिंद दोस्तों। दोस्तों बिहार दरोगा, देखिए बिहार दरोगा का question bank निकाला गया है और अगले महीने में जो है आपका वैकेंसी आने का पूरा संभावना है। तो आप सभी को बता दें कि ये जो आपका बिहार दरोगा का प्रैक्टिस सेट या फिर आप इसको ग्रंथ बोल सकते हैं, ये दरोगा के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें जो डिस्कशन है बहुत ही बेहतरीन तरीके से दिया गया है। ये आपका 3rd edition का बुक निकाला गया है। इसमें देखेंगे तो इसके इसमें साफ साफ लिखा गया कि वर्तमान सभी दरोगा परीक्षाओं के औसतन 60% प्रश्न जो है इसी पुस्तक से देखने को मिल सकते हैं। इसमें आपका 25 सेट है। एक बार हम इसका कंटेंट पे आते हैं। जब कंटेंट पे आएंगे तो यहाँ पर देखेंगे जो आज का हमारा वीडियो होने वाला है सेट नंबर 15 होने वाला है। ये आपका 26 दिसंबर 2021 को प्रथम पाली का पेपर हुआ था। आज हम इसी को पूरा देखने वाले हैं। तो एक एक लाइन देखिएगा और पूरा हमने जो है लाइन बाय लाइन वीडियो को कंप्लीट किया है। 1.5 से 2 घंटे का वीडियो है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन क्या है देख लेते हैं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। ये आपका 26/12/2021 को प्रथम पाली का पेपर हुआ है। चलिए पहला हमारा क्वेश्चन क्या है देखेंगे। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसको साहित्य में 2021 का नोबेल पुरस्कार दिया गया है? आंसर होगा अब्दुल रज्जाक गुरनाह। ऑप्शन नंबर जो है ए सही होगा। तो ये गुरनाह को उपनिवेशवाद के प्रभावों, संस्कृतियों और महाद्वीपों के बीच की खाई में शरणार्थी के भाग्य के अपने अडिग और करुणामय प्रवेश के लिए जो है दिया गया है। नोबेल पुरस्कार दो हज़ार एक, दो हज़ार तेईस की बात कर लेते हैं, जैसे रसायन विज्ञान की बात करते हैं, जैसे प्राप्तकर्ता तो Moungi G Bawendi, Louis E Brus और एलेक्सी है ना, और एलेक्सी आई एकिमो। योगदान क्वांटम डॉट्स की खोज और संश्लेषण के लिए। भौतिक विज्ञान प्राप्तकर्ता की बात करते हैं तो पियरे एगोस्टिकी और प्रेंक क्रॉस है ना, क्रॉस्ट और एनी एल हुलियर। योगदान नोबेल पदार्थ में इलेक्ट्रॉन गतिशीलता के अध्ययन के लिए प्रकाश के एटो से, एटो सेकेंड पल्स उत्पन्न करने के प्रायोगिक तरीकों के लिए है। चिकित्सा की बात कर लेते हैं, इसे देखेंगे तो प्राप्तकर्ता में कैटालिन कारिको और ड्रू विस्मैन। योगदान की बात करते हैं तो आपका न्यूक्लियोसाइड बेस संशोधनों से संबंधित खोज के लिए। शांति की बात करते हैं, जैसे शांति में देखेंगे तो प्राप्तकर्ता में आपका नरगिस मोहम्मदी। योगदान जो आपका ईरान में महिलाओं के उत्पीड़न के खिलाफ उनकी लड़ाई के लिए। साहित्य में प्राप्तकर्ता देखेंगे तो आपका जॉन ओलाव फांसी हो जाएगा। और योगदान जो है असाधारण गद्य और नाटकों को, नाटकों को रचने के लिए। अर्थशास्त्र प्राप्तकर्ता जो है क्लाउडिया गोल्डिन। योगदान जो है आपका वुमेन्स लेबर मार्केट के परिणामों के लिए। चलिए अगला है कि प्रथम अफीम युद्ध का समापन करने वाली संधि आपका कौन सा है? तो ये आपका हो जाएगा नॉन किंग हो जाएगा। प्रथम अफीम संधि जो है आपका अठारह सौ उनतालीस बयालीस ब्रिटेन और चीन के बीच हुआ है। द्वितीय अफीम युद्ध अठारह सौ छप्पन से साठ के बीच में हुआ है। द्वितीय अफीम युद्ध का समापन की बात करते हैं तो आपका टी एन, टिएनसिन यानी तियानजिन की संधि के तहत हुआ है।
अगला है कि ओरुनोडोई यानी ओरुनोडोई योजना किस राज्य द्वारा जो है आपका शुरू किया गया है? तो इसका सही आंसर देखेंगे तो ऑप्शन नंबर आ, क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, असम द्वारा हो जाएगा। एशियाई खेलों में बैडमिंटन को पहली बार शामिल किया गया था तो उन्नीस सौ बासठ में आपका शामिल हुआ था, ऑप्शन नंबर देखेंगे तो बी होगा। एशियाई खेलों में शामिल खेल एवं उसके स्थापित वर्ष, जैसे खेल और स्थापित वर्ष। व्यायाम की बात करते हैं तो उन्नीस सौ इक्यावन में, बास्केटबॉल उन्नीस सौ इक्यावन, साइकिलिंग की बात करते हैं तो उन्नीस सौ इक्यावन, भारतोलन उन्नीस सौ इक्यावन। अगर यहाँ से एक क्वेश्चन आपका पूछा गया है तो आने वाले बिहार दरोगा प्री या फिर मेंस में यहाँ से क्वेश्चन आपका पूछ सकता है, तो आप ये अच्छे से याद कर लीजिए। मुक्केबाजी जो है आपका उन्नीस सौ चौवन, शूटिंग की बात करते हैं तो उन्नीस सौ चौवन, कुश्ती आपको हो जाएगा उन्नीस सौ चौवन और हॉकी, हॉकी आप देखें सॉरी हॉकी जो है आपका उन्नीस सौ अंठावन, टेबल टेनिस उन्नीस सौ अंठावन, टेनिस उन्नीस सौ अंठावन, वॉलीबॉल उन्नीस सौ अंठावन और सेलिंग उन्नीस सौ सत्तर, बाड़ लगाना जो है आपको हो जाएगा उन्नीस सौ चौहत्तर, तीरंदाजी उन्नीस सौ अठहत्तर, बॉलिंग की बात करते हैं तो उन्नीस सौ अठहत्तर होगा, कसरत आपको हो जाएगा उन्नीस सौ अठहत्तर हो जाएगा और क्या दिया गया है, घुड़सवार दिया गया है तो उन्नीस सौ बयासी, गोल्फ आपको हो जाएगा उन्नीस सौ बयासी, हैंडबॉल उन्नीस सौ बयासी, रोइंग उन्नीस सौ बयासी, बैथलॉन उन्नीस सौ छियासी, आइस हॉकी उन्नीस सौ छियासी, जूडो उन्नीस सौ छियासी, ताइक्वांडो उन्नीस सौ छियासी, डोंगी या फिर कयाकी जो है उन्नीस सौ नब्बे होगा, कबड्डी जो है आपका उन्नीस सौ नब्बे हो जाएगा और सॉफ्ट बॉल उन्नीस सौ नब्बे, वुशु उन्नीस सौ नब्बे, बेसबॉल उन्नीस सौ चौरानवे, आधुनिक पेंटाथलॉन ये आपका उन्नीस सौ चौरानवे होगा, कराटे उन्नीस सौ चौरानवे, सॉफ्ट टेनिस जो है आपका उन्नीस सौ चौरानवे होगा, बिलियर्ड्स स्पोर्ट्स की बात करते हैं तो उन्नीस सौ अंठानवे, मई की बात करते हैं तो उन्नीस सौ अंठानवे आपका हो जाएगा। इतना सारा है और भी बहुत सारा दिया गया है, देख ही लेते हैं सबको हम। रग्बी, देखिए रग्बी की बात करते हैं तो उन्नीस सौ अंठानवे होगा। शरीर सौष्ठव जो है आपका दो हज़ार दो हो जाएगा। उसके बाद क्या दिया गया है, कर्लिंग है ना, कर्लिंग दो हज़ार तीन, डांस स्पोर्ट्स दो हज़ार पाँच, खतरनाक खेल दो हज़ार पाँच, शतरंज दो हज़ार छः, ट्रायथलॉन दो हज़ार छः, कुरासो दो हज़ार सात, सर्प जैसे दिखने वाली नौका जो है दो हज़ार आठ होगा और पेनकक सिलाट दो हज़ार आठ हो जाएगा और सर्फिंग दो हज़ार आठ, वुडबॉल दो हज़ार आठ, जू तिस्यू दो हज़ार नौ, किक बॉक्सिंग दो हज़ार नौ और पेटिंग दो हज़ार नौ, शटल कॉक की बात करते हैं दो हज़ार नौ होगा और वो वोविनाम दो हज़ार नौ, cricket दो हज़ार दस, रोलर स्पोर्ट्स दो हज़ार दस, एयर स्पोर्ट्स दो हज़ार सोलह। इतना सारा आपका दिया गया है लिस्ट, तो आप अगर इतना याद करते हैं, अगर एक बाय the way कोई भी क्वेश्चन आपका पूछता है तो आपसे यानी इस लिस्ट से बाहर जो है कोई भी क्वेश्चन नहीं जाएगा।
एंकर शब्दावली का उपयोग होता है तो relay race, option number B सही होगा। अब देखिए चर्चित खेल एवं उनसे संबंधित चर्चित शब्दावली, जैसे खेल चर्चित शब्दावली दिया गया, जैसे लंबी कूद, देखिए लॉन्ग जंपर होगा, track and field, runway take off land, take off board, legal jump, foul jumper और सैंडपिट, सैंडपिट राउंड जंप और स्ट्राइड, और, और क्या दिया गया है, landing approach, kick, double arm, spirit power spirit, sail, hitch kick होगा। Relay race, sprint race, racer baton, sprint medley relay, long distance relay और क्रॉस कंट्री रिले और anchor. Javelin throw, run up, transition. यहाँ से देखिए क्वेश्चन आपका आता है, इसको आप इग्नोर नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो ये सब आप अच्छे से याद करेंगे तो अगर आपका कोई क्वेश्चन आपका आता है तो आपसे बाहर नहीं जाएगा पक्का। बहुत लोग बना नहीं पाते हैं ये सब क्वेश्चन, है ना, तो ये आप अच्छे से याद रखिए। Transition delivery, thrower, throw, grip, runway, है ना, ग्रिप रनवे, अमेरिकी पकड़ और फिनिश पकड़, पी पकड़, straight run up, cross over, transition आदि। Volleyball, blocking, rotation, net fault और उसके बाद volley pass, four arm four four arm pass, service, hook, serve, setup, referee spike, smash, aerial, switch, dig pass, booster, lob, floater, है ना। तो लव जो है आपका फुटबॉल से संबंधित है, ये क्वेश्चन आपका आया हुआ है। Table tennis, service, pen holder grip, pen holder grip, back spin, centre line, half court, side spin, swing और bush stroke, rally, let, reverse, top spin, foil, Chinese grip, ये सब जो है आपका संबंधित है। आते हैं बास्केटबॉल, ये आपका ब्लैक कलर का हो गया है, थोड़ा सा क्लियर नहीं दिख रहा है। Rig guard, point, दंड वॉल, बास्केट हैंगिंग और lead pass, goal, centre line, free throw line और front court, tip of pick, pinout, है ना, कुछ इस तरीके से आपका दिया गया है। आगे देखेंगे और आपका बहुत सारा है, जैसे लॉन टेनिस की बात करते हैं तो back hand drive, volley, half volley, let fault, smash, deuce, service, grand slam, tie breaker, love. देखिए लव आपका जो है टेनिस से भी संबंधित है। चेंज, सेंट इन, थोड़ा सा क्वालिटी बढ़ाइएगा, यहाँ पर हल्का ब्लर है। पोलो की बात करते हैं तो बंकर, चकर, मिलेट, बंडर, चुक्का, एरिस रेल और एंगल शॉट, कुश्ती, हीव, Half Nelson, cradle, double Nelson और time keeper, dog fall, mat, bridge, caution, active, उसके बाद अटैक, बाउट, होल्ड, हेड लॉक, ये सब जो है आपका कुश्ती से है। शतरंज की बात करते हैं तो bishop, gambit, checkmate, stalemate, pawn, grandmaster, FIDE, knight, elo रे, एलो रेटिंग, रैंक, उसके बाद कैसल, पीसेज, चेक, ये सब जो है आपका शतरंज से संबंधित है। गोल्फ की बात करते हैं तो आपका बोगी, फोरसम और इस स्टाइमिटी, पुल शॉट, निवालिक कैडी, लिम्स, आयरन, उसके बाद putting, the green, bunker, course, lie post. Water polo, दो मीटर लाइन, चार मीटर लाइन, उसके बाद goal line, caps, personal, fault, ball under, ball under लिखा गया है आपका इसर लेसिंग, ये सब जो है आपका वाटर पोलो से संबंधित है। बेसबॉल की बात करते हैं तो आपका होम होगा, डायमंड होगा, पिचर होगा, होम रन होगा, बेसमैन होगा, out, strike, strike and rubber, ये सब जो आपका बेसबॉल से संबंधित है। बिलियर्ड्स की बात करते हैं तो cue, jigger, break pot, in luck, in off, केंसा, इसके बाद आपका बेल्टिंग डेजर्ट हो जाएगा, ये आपका बिलियर्ड से संबंधित है। राइफल, टारगेट, बुल्स आई और फजल आ, लिखा गया है मजल, मजल फलग, उसके बाद स्कीट शूटिंग, ट्रेंच शूटिंग, ये सब जो आपका राइफल शूटिंग से है। खो खो की बात करते हैं तो आपका change, active, chaser, runners, फ्रिजोपोन, कॉसलेन। तैराकी की बात करते हैं तो आपका front crawl, breast stroke, spring board, twist butterfly, twist अलग है, बटरफ्लाई अलग है, जैन स्ट्रोक, उसके बाद बैक स्ट्रोक, ये सब जो आपका तैराकी से है। मुक्केबाजी की बात करते हैं तो punch, uppercut, round, jab, hook, knock down, knock out, hitting willow, ring, break, bell, उसके बाद बेल्ट, बाउंस, ये सब जो है दोस्तों आपका आ, कौन कौन से खेल से मैंने पूरा आपको बता दिया है। बहुत लंबा चौड़ा लिस्ट है जो कि इससे बाहर देखिए आपका कोई भी क्वेश्चन नहीं जाएगा, इतना आप जान लीजिए अगर आप इतना कंफर्म कर लेते हैं तो। अगला है कि चेन मेंग किस स्पर्धा की चैंपियन खिलाड़ी हैं, तो इसका आंसर आपको हो जाएगा टेबल टेनिस, ऑप्शन नंबर जो है सी होगा टेबल टेनिस। किरचॉफ का धारा नियम डैश संरक्षण पर आधारित है, जबकि किरचॉफ का वोल्टेज नियम डैश संरक्षण पर आधारित है। तो ये आपको हो जाएगा आवेश ऊर्जा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी होगा। किरचॉफ का नियम देखिए इसके अनुसार अच्छे अवशोषक ही अच्छे उत्सर्जन होते हैं। अंधेरे कमरे में यदि एक काली और एक सफ़ेद वस्तु को समान ताप पर गर्म करके रखा जाए तो काली वस्तु अधिक विकिरण उत्सर्जित करेगी, अतः काली वस्तु अंधेरे में अधिक चमकेगा। किरचॉफ के नियम के अनुसार किसी निश्चित ताप पर किसी दी गई तरंगदैर्ध्य के लिए सभी वस्तु की उत्सर्जन क्षमता तथा अवशोषण क्षमता का अनुपात एक ही होता है। उत्सर्जन क्षमता का मात्रक इतना आपका दिया गया है, अवशोषण क्षमता का मात्रक जो है आपका एसआई नहीं, एसआई मात्रक नहीं है। आगे है कि एफआईटी मोबाइल एप्लीकेशन निम्नलिखित में से किस मंत्रालय ने शुरू किया है? तो ये आपको जगह खेल कूद मंत्रालय हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका ए सही होगा। देखिए युवा मामले और खेल मंत्री श्री अनुराग सिंह ठाकुर 29 अगस्त 2021 को फिट इंडिया मोबाइल एप्लीकेशन जो है लॉन्च किया है। हर्षवर्धन के साम्राज्य की राजधानी थी, तो आपका कन्नौज हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर ए होगा कन्नौज। देखिए राज्यवर्धन की मृत्यु के बाद 606 ईस्वी में 16 वर्ष की अवस्था में हर्षवर्धन थानेश्वर की गद्दी पर बैठा। हर्ष को शिलादित्य के नाम से भी दोस्तों जाना जाता है। हर्ष ने शशांक को पराजित करके कन्नौज पर अधिकार कर लिया तथा उसे अपनी राजधानी बनाया। उसके बाद हर्ष और पुलकेशिन द्वितीय के बीच नर्मदा नदी के तट पर युद्ध हुआ, जिसमें हर्ष की पराजय हुई। इसका वर्णन ऐहोल प्रशस्ति अभिलेख में किया गया है। चीनी यात्री ह्वेनसांग हर्षवर्धन के शासनकाल में भारत आया। ह्वेनसांग को यात्रियों का राजकुमार, नीति का पंडित एवं वर्तमान शाक्यमुनि कहा जाता है। बाणभट्ट हर्ष के दरबारी कवि थे। इन्होंने या फिर उन्होंने हर्षचरित एवं कादम्बरी की रचना किया है। बाणभट्ट प्रियदर्शिका, रत्नावली तथा नागानंद नामक तीन संस्कृति नाटक जो है ग्रंथों की रचना जो है हर्ष ने किया था। हर्षचरित में प्रांतीय शासक के लिए लोकपाल जो है शब्द आया है, लोकपाल शब्द। निम्न में से किस कंपनी ने अठारह सौ तिरासी में ह्यूमिलिटीन, ह्यूमिलिन का विक्रय आरंभ किया है? तो आंसर होगा एली लिली हो जाएगा, ए राइट होगा। देखिए मधुमेह रोगियों द्वारा उपयोग में लाए जाने वाला इंसुलिन जानवरों व सूअरों को मारकर उनके अग्नाशय से निकाला जाता था। जानवरों द्वारा प्राप्त इंसुलिन से कुछ रोगियों में एलर्जी या बाह्य प्रोटीन के प्रति दूसरे तरह की प्रतिक्रिया होने लगती थी। इंसुलिन दो छोटी पॉलीपेप्टाइड श्रृंखलाओं का बना होता है। श्रृंखला वन व श्रृंखला बी को आपस में डाइसल्फाइड बंधों द्वारा जुड़ी होती है। मानव सहित स्तनधारियों में इंसुलिन पराग हार्मोन संश्लेषित होता है, जिसमें एक अतिरिक्त फैलाव होता है जिसे पेप्टाइड सी कहते हैं। यह सी पेप्टाइड परिपक्व इंसुलिन में नहीं होता है, जो परिपक्वता के दौरान इंसुलिन से अलग हो जाता है। आगे क्या है? अगला है कि R D, R D N A है ना, आर डी एन ए तकनीकियों का प्रयोग करते हुए इंसुलिन के उत्पादन में मुख्य चुनौती यह है कि इंसुलिन को एकत्रित कर परिपक्व रूप से तैयार किया जाए। उन्नीस सौ तिरासी में एलिलिन है ना, एलिली, एलिली नामक एक अमेरिकी कंपनी ने अमेरिकी कंपनी ने डीएनए है ना, डीएनए अनुक्रमों को तैयार किया जो मानव इंसुलिन की श्रृंखला ए और बी के अनुरूप होती है, जिससे ई कोलाई के प्लाज्मिड में प्रवेश कराकर इंसुलिन श्रृंखलाओं का उत्पादन किया। इन अलग अलग निर्मित श्रृंखलाओं ए और बी को निकालकर डाइसल्फाइड बंध बनाकर आपस में संयोजी कर मानव इंसुलिन का निर्माण किया गया है। आप अच्छे से इसको याद रखिएगा। अगला है, निम्नलिखित में से ए प्रॉमिस्ड लैंड पुस्तक के लेखक कौन है? ए प्रॉमिस्ड लैंड पुस्तक के लेखक कौन है? तो यह है Barack Obama, option number B. कुछ महत्वपूर्ण पुस्तक एवं उनके लेखक दिया गया है, देख लेते हैं। The golden years Ruskin Bond, the life we carry Michelle Obama, western lane की बात करते हैं Chetan Maru, the Yoga Sutra for children Rupa Rupa Pai, the day I become a runner S Chattopadhyay. Azad की बात करते हैं गुलाब Ghulam Nabi Azad, my life as a comrade K K Sejla, from dependence to self reliance Vimal Jalan. Sonar sonar संक्षिप्तीकरण है तो ये आपको हो जाएगा साउंड नेविगेशन और रेजिंग का। ऑप्शन नंबर देखेंगे तो आपका डी जो है सही उत्तर होगा। समुद्र की गहराई पता लगाने एवं पानी के अंदर नौवहन में पनडुब्बियों द्वारा सोनार उपकरण का प्रयोग होता है। सोनार की बात करते हैं तो साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग है। सोनार तकनीक का उपयोग किसी जहाज के मलबे को ढूंढने के लिए भी किया जाता है। सोनार अल्ट्रासोनिक तरंगों को समुद्र के नीचे या निचले स्तर की ओर भेजता है। यह प्रतिध्वनि के सिद्धांत पर कार्य करता है। उपयुक्त उपकरण एवं उनके कार्य दिया, जैसे उपकरण और कार्य। जैसे फैदोमीटर की बात करते हैं तो समुद्र की गहराई का मापन, बैरोमीटर वायुमंडलीय दाब का माप, रेन गेज वर्षा का मापक, रिएक्टर स्केल की बात करते हैं तो भूकंप की तीव्रता की माप, हाइग्रोमीटर वायुमंडल की आर्द्रता की माप, सिस्मोग्राफ की बात करते हैं तो भूकंप मापी यंत्र, आमीटर विद्युत धारा की माप, स्फिग्नोमैनोमीटर की बात करते हैं तो रक्त दाब का माप हो जाएगा। अब यहाँ पर कुछ मैथ का क्वेश्चन दिया गया है, रीजनिंग का क्वेश्चन दिया गया है, तो आप ग्रुप ज्वाइन करेंगे। ये रहा व्हाट्सअप नंबर बिहार दरोगा के लिए बनाया गया है, सतासी छप्पन, एक सेकेंड, सतासी छप्पन चौवन, ओहो थोड़ा टाइप मिस्टेक हो रहा है, फिर से इसको फिर से लिख लेते हैं। देखिए अगर आपको बिहार दरोगा टारगेट ग्रुप में ज्वाइन होना है तो आप व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं। डेली बेसिस पे आपका सुबह सेट चलता है eight seven five six five four six five double three. आप इसे जो है बिहार दरोगा लिख करके मैसेज कीजिएगा, आपको प्रॉपर जानकारी जो है मिल जाएगा। निम्न में से पानी में कौन सी धातु मिनीमाटा रोग का कारण बनती है? तो इसका आंसर आपको हो जाएगा पारा यानी मरकरी हो जाएगा। ऑप्शन नंबर देखेंगे तो सी होगा। देखिए भारी धातु औद्योगिक एवं खनन अपशिष्टों के रूप में उपस्थित हो सकते हैं जो जल को प्रदूषित करते हैं और ये मानव जीवन के लिए घातक सिद्ध होते हैं। सीडी तथा एचजी गुर्दे को विनिष्ट करता है और पीबी बहुत ही खतरनाक है जो गुर्दे, जिगर, मस्तिष्क एवं केंद्रीय तंत्रिका को प्रभावित करने में सक्षम है। पेयजल के लिए भारतीय मानक देख लेते हैं। देखिए, जल की गुणवत्ता मापन जीवन के लिए महत्वपूर्ण है। मनुष्य के स्वास्थ्य इसी पर निर्भर करता है। जैसे पदार्थ आवश्यक वांछनीय सीमा, जैसे स्वाद की बात करते हैं स्वीकार्य, और यहाँ पर टर्बिडी एन टी यू मैक्स पाँच, पी एच वैल्यू साढ़े छः से साढ़े आठ, टोटल हार्डनेस तीन सौ और dissolve solid M G L max पाँच सौ, मैग्नीशियम तीन सौ, कैल्शियम पचहत्तर, ओडर जो है आपका कड़वा नहीं है। और क्या दिया गया है, कलर और हॉजेन यूनिक मैक्स पाँच। देखिए, इटाई इटाई रोग कैडमियम की अधिकता से होता है। आर्सेनिक की अधिकता से पार्किंसन रोग यानी ब्लैक फुट होता है। नाइट्रेट की अधिकता से ब्लू बेबी सिंड्रोम होता है। एस्बेस्टस की अधिकता या फिर इसके कारण से आपका वास्तव यानी वात स्फीति होता है। तांबा की अधिकता से विल्सन रोग, फ्लोराइड दंत क्षय रोग है ना। तो आप इसको अच्छे से याद रखिएगा, भूलिएगा नहीं। ये आपका मैथ रीजनिंग का दिया गया है। अगला कि गांधार कला शैली समन्वय है, तो ये आपको हो जाएगा भारतीय और ग्रीक कला का। ऑप्शन नंबर देखेंगे तो आपका डी जो है सही आंसर हो जाएगा। देखिए, यह जो है विशुद्ध रूप से बौद्ध धर्म से संबंधित धार्मिक प्रस्तर मूर्ति शैली है, यानी मूर्तिकला शैली है। इसका उदय कनिष्क यानी पहली शताब्दी के समय में हुआ तथा तक्षशिला, कपिसा, पुष्प कलावती, बामियान, ब्रेगाम आदि इसके प्रमुख केंद्र रहे हैं। गांधार शैली में स्वात घाटी यानी अफगानिस्तान के भूरे रंग के पत्थर या स्लेटी पत्थर का इस्तेमाल होता था। गांधार शैली के अंतर्गत बुद्ध की प्रतिमा या फिर प्रतिमा आसन यानी बैठे हुए या स्थानक खड़े हुए दोनों मुद्राओं में मिलती है। गांधार मूर्तिकला शैली के अंतर्गत भगवान बुद्ध प्रायः वस्त्रयुक्त घुंघराले बाल व मूछ रहित मूछ रहित ललाट पर ऊना यानी भौरी सिर के पीछे प्रभामंडल तथा वस्त्र सलवट या चपल युक्त विशेषताओं से परिपूर्ण है। हिंदू यूनानी शासकों ने भारत के पश्चिमोत्तर सीमा प्रांत में यूनान की प्राचीन कला चलाई जिसे हेलेन हेलेनिस्ट आर्ट कहते हैं। गांधार शैली एवं मथुरा शैली का विकास कनिष्क के शासनकाल में हुआ था। आगे हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, भारत की प्रथम सौर संचालित टेक्सटाइल मिल कहाँ निर्मित हो निर्मित किया जाएगा? तो आपका परभणी महाराष्ट्र हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। देखिए, एशिया का पहला सौर ऊर्जा सक्षम कपड़ा मिल महाराष्ट्र में परभणी जिले में स्थापित किया गया। तीस एकड़ भूमि में फैली जय भवानी महिलाओं की सहकारी कपड़ा मिल एशिया का पहली ऐसी मिल होगी जो पूर्ण तरह से सौर ऊर्जा पर काम करेगी।
भारत में चाय उत्पादन में प्रथम स्थान किस राज्य का है? तो ये आपको हो जाएगा असम का है, ऑप्शन नंबर बी। देखिए चाय कैमेलिया साइनेंसिस के पौधे से बना एक पेय है। चाय एक उष्णकटिबंधीय और उपयोग कटिबंधीय होता है। चीन का चीन का चाय का सबसे बड़ा उत्पादक है। भारत दुनिया में चाय का दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक है। अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस जो है इक्कीस मई को मनाया जाता है। अगला है कि निम्न नाभिकीय क्षय में उत्सर्जित कणों का क्रम क्या है? तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, बीटा अल्फा गामा हो जाएगा। ठीक है, इसको समझते हैं। देखिए परमाणु केंद्र में एक नाभिक होता है जिसमें प्रोटॉन एवं न्यूट्रॉन स्थित होते हैं। प्रोटॉन तथा न्यूट्रॉन विद्युत उदासीन कण होता है। परमाणु में इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर एक कक्षा में चक्कर लगाते हैं जिन्हें ऊर्जा स्तर कहते हैं। अंतरजातीय विवाह को प्रोत्साहन करने के लिए उड़ीसा सरकार ने निम्न में से कौन सा वेब पोर्टल जो है प्रारंभ किया है? ये आपका सुमंगलम हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है ए सही आंसर होगा। दुर्खिम के अनुसार समाज में कैसी एकता है? तो ये आपको हो जाएगा सावयावी एकता हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी राइट होगा। दुर्खिम का सामाजिक एकता सिद्धांत, देखिए इमाइल दुर्खिम का संपूर्ण चिंतन का सिद्धांत सामूहिकवाद सामूहिकतावाद पर आधारित है। उसके प्रत्येक सिद्धांत में समूह और समाज का महत्व है। यह ठीक है कि मनुष्य समाज का निर्माण करते हैं, उसका गठन करते हैं, उसको गढ़ते हैं, किंतु वे उसके द्वारा संचारित, नियंत्रित और दिशा निर्देशन भी प्राप्त करते हैं। व्यक्तियों की उन्नति, प्रगति और विकास समूह के विकास पर आधारित है। समूह का विकास उसकी एकता की भावना में समाहित है। एकता का अभिन्न अंग व्यक्ति है, क्योंकि वह ही इसका निर्धारण ही निर्धारण है। इस दृष्टि से दुर्खिम का सामाजिक एकता का सिद्धांत समाजशास्त्र में महत्वपूर्ण स्थान रखता है। दुर्खिम का यह मत है कि सामाजिक जीवन में सामूहिकता और व्यक्तिवादिता दो तरह की भावनाएं एक साथ जो है देखी जा सकती है। आगे हमारा क्वेश्चन बाईस है, निम्नलिखित में से किसे हिंदी साहित्य में उनके योगदान के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो आंसर होगा Krishna Sobti, option number A right होगा। देखिए देश का सर्वोच्च साहित्यिक सम्मान ज्ञानपीठ पुरस्कार 2017 से जो है नवाजा गया है। ज्ञानपीठ पुरस्कार शुरुआत 1965, साहित्य का सबसे बड़ा सम्मान है। राशि की बात करते हैं 11 लाख। प्रथम प्राप्तकर्ता जो है पुरुष की बात करते हैं जी शंकर कुरु, मलयालम भाषा पुस्तक की बात करते हैं तो ओटक पुसल के लिए दिया गया था। प्रथम महिला की बात करते हैं प्राप्तकर्ता तो आशा पूर्णा देवी, बंगाली भाषा प्रथम यानी पुस्तक भी आपका प्रथम प्रतिश्रुति है। तैंतीसवें, एक सेकेंड थोड़ा सा इसको जूम आउट करते हैं। हाँ, तैंतीसवें 2024 ओलंपिक खेलों की मेजबानी किस देश द्वारा जो है शुरू होगा? तो ये आपका फ्रांस हो जाएगा। चौंतीसवां ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल 2028 लॉस एंजल्स अमेरिका। पैंतीसवां ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल 2032 ब्रिस्बेन ऑस्ट्रेलिया। चौबीसवां शीतकालीन ओलंपिक खेल 2022 बीजिंग चीन। पच्चीसवां शीतकालीन ओलंपिक खेल 2026 मिलान और कार्टिना इटली होगा। नेक्स्ट हम देखेंगे, भारत में संघीय न्यायालय की स्थापना किस अधिनियम या फिर रिपोर्ट द्वारा किया गया है? तो भारत सरकार अधिनियम 1935 जो है इसका सही आंसर होगा। देखिए, इस अधिनियम में कुल 321 अनुच्छेद एवं 10 अनुसूचियां थी। 1935 के एक्ट के द्वारा प्रांतों में द्वैत शासन व्यवस्था को समाप्त कर दिया गया तथा केंद्र में द्वैत शासन व्यवस्था जो है अपनाया गया। इसके द्वारा एक संघीय न्यायालय की स्थापना उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में किया गया। 1935 के एक्ट के एक्ट में ब्रिटिश भारत से वर्मा को उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में अलग करने का प्रावधान किया गया। 1919 का भारत सरकार अधिनियम माउंटेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार, इसी माउंटेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार के नाम से भी दोस्तों ये आपको जाना जाता है। इस अधिनियम ने एक लोक सेवा आयोग के गठन का प्रावधान किया। अंततः 1926 ईस्वी में ली आयोग की सिफारिश पर सिविल सेवकों की भर्ती के लिए केंद्रीय लोक सेवा आयोग का गठन किया गया। भारत में पहली बार महिलाओं को वोट देने का अधिकार मिला। प्रांतों में द्वैत शासन की स्थापना किया गया। 1909 का भारतीय परिषद अधिनियम, इसे मार्ले मिंटो सुधार के नाम से भी दोस्तों जाना जाता है। लॉर्ड मिंटो को सांप्रदायिक निर्वाचन के जनक के रूप में भी हम इसको जानते हैं। कुतुब मीनार के प्रवेश द्वार को क्या कहते हैं दोस्तों? इसको जो हम क्या कहते हैं तो अलाई दरवाजा कहते हैं, ऑप्शन नंबर सी। यह एक पाँच मंजिला लाल बलुआ पत्थरों की मीनार यानी 73.5 ऊंची यानी मीटर ऊंची मीनार है, इस जिसका निर्माण जो है तेरहवीं शताब्दी में मुस्लिम विजेताओं ने दिल्ली के राजपूत शासकों यानी कुतुब का अर्थ जीत पर अंकित अंतिम जीत के उपलक्ष्य में जो है किया गया था। मस्जिद के प्रांगण में एक सात मीटर ऊंचाई ऊंचा लोहे की खंभा है। इसके आसपास अलाई दरवाजा गेट है जो इंडो मुस्लिम कला की उत्कृष्ट कृति यानी तेरह सौ ग्यारह में निर्मित है। अलाई दरवाजा का निर्माण जो है अलाउद्दीन खिलजी ने करवाया था। कुतुब मीनार का निर्माण जो है ऐबक ने ग्यारह सौ निन्यानवे ईस्वी में निन्यानवे के कुछ पहले आरंभ किया था, जिसे उन जिसे जो है बारह सौ तीस इकतीस में इल्तुतमिश ने पूरा कराया। ऐबक ने कुतुब मीनार का निर्माण सूफी संत कुतुबुद्दीन बख्तियार का, काकी की स्मृति में करवाया था। बुलंद दरवाजा का निर्माण जो है अकबर ने गुजरात विजय के उपलक्ष्य में करवाया था। आप अच्छे से याद रखिएगा। अशोक चक्र पुरस्कार वर्ष डैश में स्थापित किया गया था तो उन्नीस सौ बावन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। वर्ष उन्नीस सौ बावन में स्थापित यह पुरस्कार जल, थल एवं वायु में साहस, पराक्रम या आत्म बलिदान का अत्यंत सराहनीय कार्य दिखाने के लिए प्रदान किया जाता है। अशोक चक्र शांति काल का सर्वोच्च सैन्य पुरस्कार है। यह पुरस्कार असैनिकों को भी दिया जाता है।
चक्र गिल्ड गोल्ड का बना होता है, आप अच्छे से याद रखिएगा। पुस्तक happiness all round all around के लेखक कौन है? तो ये हैं आपके Abhijit Gupta, option number B सही होगा। अनुपम खेर की पुस्तक your best day in is today, the best thing about you is you, lesson life taught me unknowingly an autobiography. Rallabandi Shriram Chakradhari की पुस्तक तो Thawasmi life and skills thought the lens, है ना, लेंस ऑफ रामायणा हो जाएगा। अगला कि सांची स्तूप मूल रूप से किस मौर्य शासक ने बनवाया था? सांची स्तूप की बात करते हैं तो अशोक के द्वारा जो है बनाया गया था, ऑप्शन नंबर सी। स्तूपों का निर्माण जो है ईंटों से किया जाता था। सांची का स्तूप की बात करते हैं विदिशा मध्य प्रदेश, भरहुत का स्तूप सतना मध्य प्रदेश, सारनाथ स्थित धर्म धर्मा धर्माजिका स्तूप का निर्माण अशोक ने करवाया था। चंद्रगुप्त मौर्य तेरह सौ तीन सौ बारह तीन सौ बाईस से दो सौ अंठानवे ईसा पूर्व। देखिए मौर्य वंश का संस्थापक की बात करते हैं चंद्रगुप्त मौर्य थे। मौर्य वंश की जानकारी कौटिल्य यानी चाणक्य का अर्थशास्त्र, विशाखादत्त की मुद्रा राक्षस, मेगास्थनीज की इंडिका, यूनानी लेखक जस्टिन के वृत्तांत तथा सम्राट अशोक के स्तंभ लेख यानी शिलालेख में मिलता है। मुद्रा राक्षस में चंद्रगुप्त को वृषल यानी निम्न कुल एवं नंद राज का पुत्र कहा गया है। यूनानी लेखक ने चंद्रगुप्त मौर्य को एंड्रोकोट्स या फिर सेंड्रोकोट्स कहा है। कौटिल्य यानी अन्य नाम विष्णुगुप्त चाणक्य ने अर्थशास्त्र नामक ग्रंथ लिखा जिसका संबंध राजनीति राजनीति शास्त्र से है। इसमें पंद्रह अधिकरण एवं एक सौ एक सौ अस्सी जो है प्रकरण है। चंद्रगुप्त मौर्य ने जैन साधु भद्रबाहु से जैन धर्म की दीक्षा ली और श्रवण बेलगोला स्थित चंद्रगिरी पहाड़ी पर करीब दो सौ अंठानवे ईसा पूर्व में संलेखना द्वार जो है आपका शरीर त्याग दिया। बिंदुसार बिंदुसार को वायु पुराण में भद्रसार, जैन धर्म जैन ग्रंथ में सिंहसेन, यूनानी लेखक अमित्रोचेट्स एवं संस्कृति ग्रंथ में जो है अमि अमित्रघात कहा गया है। स्ट्रेबो के अनुसार सीरियल सीरियन शासक एंटियो एंटियोकस ने बिंदुसार के दबाव में डाइमेकस नाम से जो है राजदूत को भेजा। बिंदुसार आजीवक संप्रदाय का जो है अनुयायी था, आप अच्छे से याद रखिएगा। अगला कि राष्ट्रपति की अध्यादेश पारित करने की शक्ति किसमें है? तो आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अनुच्छेद 123 के अनुसार जब संसद का सत्र न चल रहा हो और राष्ट्रपति को ऐसा लगे कि ऐसी परिस्थिति विद्यमान है जिनके कारण तत्काल कार्यवाही करना आवश्यक है तो राष्ट्रपति तो राष्ट्रपति जो है आपका अध्यादेश जारी कर सकता है। वह अध्यादेश अधिनियम की तरह प्रभावी एवं शक्तिशाली होगा। संसद के पुनः सत्रा सत्रारंभ पर यह अध्यादेश छः सप्ताह के अंदर दोनों सदनों द्वारा जो है पारित होना होना, पारित हो जाना चाहिए, अन्यथा यह अध्यादेश समाप्त समझा जाएगा। अनुच्छेद एक सौ तिरालीस के तहत राष्ट्रपति को यह अधिकार है कि वह सार्वजनिक महत्व के विषयों पर उच्चतम न्यायालय से सलाह ले सकता है। अनुच्छेद बावन भारत का एक राष्ट्रपति होगा। अनुच्छेद 300 में भारत सरकार के वाद और कार्यवाहियों का वर्णन है। अगला कि यूटोपिया का लेखक कौन है? तो आंसर हो जाएगा Thomas More, option number A सही होगा। देखिए प्लूटो प्लूटो की रचना जो है आपका Republic, Apology, Laws, Meno, Crito, Euthyphro, Protagoras आदि है। विलियम शेक्सपियर की रचना जूलियस सीजर, रोमियो जूलियट और मैकबेथ, ओथेलो और हेमलेट आदि है। डेसी डेसीडेरियस इरास्मस की रचना जैसे in praise of praise of folly और कॉलिक ईटीसी हो जाएगा। भारतीय वन अनुसंधान संस्थान स्थित है, तो ये आपको कहाँ पर देखने को मिलता है? देहरादून में। देखिए भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान नई दिल्ली, भारत मौसम विज्ञान विभाग जो है नई दिल्ली, केंद्रीय सड़क अनुसंधान संस्थान नई दिल्ली, अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान नई दिल्ली, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग जो है कोलकाता में स्थित है, राष्ट्रीय दृष्टि दिव्यांगजन सशक्तिकरण संस्थान देहरादून उत्तराखंड, केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान कुफरी शिमला हिमाचल प्रदेश में स्थित है। भारत का सबसे उत्तरी बिंदु कौन सा है? देखिए सबसे उत्तरी बिंदु की बात करते हैं तो ये आपका इंदिरा कॉल होगा, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। भारत का दूर, सुदूरस्थ उत्तरी बिंदु सियाचिन ग्लेशियर के निकट इंदिरा कॉल यानी लद्दाख में है। भारत का सुदूर, सुदूरस्थ दक्षिणी बिंदु Indira point, Pygmalion point, Great Nicobar अथवा बड़ा निकोबार द्वीप पर है। यह मुख्य भूमि पर दक्षिणतम बिंदु केप कोमोरिन कन्याकुमारी तमिलनाडु में है। भारत का सुदूरस्थ पूर्वी बिंदु किबूथी यानी किबूथू अरुणाचल प्रदेश में। भारत का सुदूरस्थ पश्चिमी बिंदु जो है गौरमाथा गुहार मोती गुजरात है। निजी क्षेत्र में लघु व मध्यम उद्योगों के विकास की औद्योगिक साख व निवेश निगम का प्रयोजन था, तो विश्व बैंक मिशन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी सही होगा। इडली को किस प्रक्रिया द्वारा जो है बनाया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा स्ट्रीमिंग, ऑप्शन नंबर स्टीमिंग हो जाएगा, ऑप्शन नंबर देखेंगे तो सी सही होगा। इडली एक दक्षिण भारतीय व्यंजन है। यह श्वेत रंग की मुलायम और गुदगुदी दो से तीन इंच गुदगुदी दो तीन दो से तीन इंच व्यास की होती है। यह चावल और उड़द की धूली दाल भिगोकर पिसे हुए खमीर मिलाकर बने हुए घोल से भाप में तैयार किया जाता है।
भारत का सक्रिय ज्वालामुखी द्वीप कौन सा? सक्रिय ज्वालामुखी, तो ये आपको हो जाएगा बैरन द्वीप, ऑप्शन नंबर सी। बैरन द्वीप निकोबार द्वीप समूह में स्थित है। भारत में नारकोंडम एक सुसुप्त ज्वालामुखी है। सक्रिय ज्वालामुखी वह ज्वालामुखी है जिस जिनसे अक्सर उद्गार होता रहता है। अमेरिका के हवाई द्वीप, इसे प्रशांत महासागर का चौराहा कहा जाता है, स्थित किलायु संसार का सर्वाधिक सक्रिय ज्वालामुखी है। भूमध्य सागर में सिसिली के ऊपर में लि, लिपारी द्वीप पर अवस्थित स्ट्रोम्बोली ज्वालामुखी को भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ कहा जाता है। विश्व का सबसे ऊंचा ज्वालामुखी पर्वत कोटोपैक्सी, ऊंचाई की बात करते हैं तो उन्नीस हज़ार छः सौ तेरह फीट इक्वाडोर में है। विश्व की सबसे ऊंची ऊंचाई पर स्थित सक्रिय ज्वालामुखी ओजस डेल सलाडो एंडीज पर्वतमाला में अर्जेंटीना और चिली देश की सीमा पर स्थित है। विश्व की सबसे ऊंचाई पर स्थित शांत ज्वालामुखी एकांगुआ एंडीज पर्वतमाला पर ही है, पर ही स्थित है। ऊंचाई की बात करते हैं उनहत्तर सौ साठ मीटर जो है इसका ऊंचाई है। प्रदीप्ति नलिका तथा नियोन चिन्ह बल्ब में होता है, तो ये आपका प्लाज्मा हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। प्लाज्मा पदार्थ की चौथी अवस्था है। यह अत्यधिक ऊर्जा वाले और अधिक उत्तेजित कणों से बना होता है। इस अवस्था में कण आयनीकृत गैस के रूप में होते हैं। विद्युत प्रवाहित होने पर बल्ब के अंदर उपस्थित गैस आयनीकृत हो जाती है, जिस जिसके जो है कारण बल्ब या ट्यूब में चमकीला जो है प्लाज्मा बनता है। आगे क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सी कमेटी मौलिक कर्तव्यों से संबंधित है। देखिए मौलिक कर्तव्य की बात करते हैं तो आपका स्वर्ण सिंह कमेटी हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। मौलिक कर्तव्य का प्रावधान भाग यानी भाग सॉरी भाग चार क अनुच्छेद इक्यावन के क में किया गया है। बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर द्वारा मौलिक कर्तव्य को शामिल किया गया था। इनको स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिशों के आधार पर संविधान में जो है शामिल किया गया। ये पूर्व सोवियत संघ संविधान से प्रेरित है। भारत में विद्यमान सार्वजनिक निजी साझेदारी मॉडल का अध्ययन और मूल्यांकन करने के लिए केलकर समिति का गठन किया गया था। भारत में विजय केलकर समिति द्वारा जीएसटी की सिफारिश की गई और संसद द्वारा अधिनियम में संशोधन किया गया। धर आयोग को जून 1948 में जो है गठित किया गया था। एस के धर की अध्यक्षता में एक चार सदस्यीय आयोग राज्यों की भाषा के आधार पर पुनर्गठन करने के लिए नियुक्त किया गया। आयोग ने उन्नीस सौ अड़तालीस में अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की, जिसमें भाषाई आधार पर राज्यों के पुनर्गठन का विरोध किया गया, किंतु प्रशासनिक सुविधा के आधार पर राज्यों के पुनर्गठन की सिफारिश किया गया। संथानम समिति सीबीआई की स्थापना से संबंधित है। जहांगीर के शासनकाल में निम्नलिखित में से किस चित्रकार को नादिर उल असर के खिताब से जो है नवाजा गया? तो आपका उस्ताद मंसूर ऑप्शन नंबर जो है डी होगा।
बोला कि अबुल हसन को जहांगीर ने नादिर नादिरुज्जमा की उपाधि प्रदान किया। इसने संस्कृत के कवि जगन्नाथ को पंडित राज की उपाधि जो है दिया। जहांगीर के दरबार के प्रमुख चित्रकार थे जैसे आगा रजा, अब्दुल हसन, हमूद मोहम्मद नासिर, मोहम्मद मुराद, उस्ताद मंसूर और विशन दास, मनोहर गोवर्धन, उसके बाद फारूक बेगम और दौलत। जहांगीर के समय को चित्रकला का स्वर्ण काल भी कहा जाता है। जहांगीर ने हेरात के आगा रजा के नेतृत्व में आगरा में एक चित्रकला चित्रशाला की जो है स्थापना किया है। दूध में उपस्थित शर्करा कौन सा है? तो ये आपको हो जाएगा लैक्टोज, ऑप्शन नंबर सी। यह दूध में उपस्थित होता है, इसलिए इसे जो है दुग्ध शर्करा भी कहते हैं। यह जो है beta D glucose, beta D glucose से मिलकर बनता है। यह एक जो है डाइसेक्राइड है। यह एक जो है उपापचय शर्करा भी है। ग्लूकोज यह जल में घुलनशील होता है। रासायनिक सूत्र की बात करते हैं सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स। कार्बोहाइड्रेट ऊर्जा प्रदान करने वाले पदार्थों का वर्ग है। यह रासायनिक यौगिक है जो कार्बन, हाइड्रोजन एवं ऑक्सीजन के एक दो एक के अनुपात में होते हैं। एक ग्राम ग्लूकोज के पूर्ण ऑक्सीकरण में चार दो किलो कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होती है। कार्बोहाइड्रेट के मुख्यतः तीन प्रकार के होते हैं, जैसे मोनोसेक्राइड, डाइसेक्राइड और पॉलीसेक्राइड हो जाएगा। मोनोसेक्राइड यह सभी कार्बोहाइड्रेट में सबसे अधिक सरल होता है। इसका सूत्र की बात करते हैं C H two O N होता है। इसका उदाहरण जो है आपका निम्न देखने को मिलता है। ग्लूकोज, इसका रासायनिक सूत्र की बात करते हैं सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स है। यह जल में घुलनशील है और यह मुख्य रूप से जंतुओं में ग्लाइकोजन और पौधों में स्टार्च के रूप में संचित रहता है। फ्रक्टोज यह एक जो है कीटोहेक्सोज होता है, सुक्रोज के जल अपघटन से प्राप्त होता है। यह फूलों एवं सब्जियों से प्राप्त होता है। यह सबसे मीठी शर्करा है। संरचना की बात करते हैं सी सिक्स एच बारह ओ छः होता है। और ग्लैक्टोज डेयरी उत्पाद में ग्लैक्टोज पाया जाता है। Erythrose C four eight C four H eight O four, ribose C five H ten O five होगा। डाइसेक्राइड या मोनोसेक्राइड के दो अणुओं से मिलकर बना होता है। इसका आधार सूत्र जो है सी बारह एच बाईस ओ ग्यारह होता है। इसके उदाहरण जो है निम्न है। सुक्रोज, देखिए इसका आणविक सूत्र जो है सी बारह एच बाईस ओ ग्यारह होता है। गन्ना चीनी को सुक्रोज कहा जाता है क्योंकि यह गन्ने से प्राप्त होता है। सुक्रोज को टेबल शुगर, कैन शुगर भी कहा जाता है। माल्टोज, माल्टोज का निर्माण जो है ग्लूकोज के दो अणुओं से मिलकर बना होता है। यह एक जो है अपचायक शर्करा होता है। लैक्टोज मिल्क शुगर कहा जाता है। पॉलीसेकेराइड यह अनेक मोनोसेकेराइड अणुओं के आ, मिलने से बनता है। इसका आधारभूत सूत्र जो है सी सी सिक्स एच ग्यारह ओ फाइव होता है। यह जल में घुलनशील होता है। यह मुख्यतः पौधों में पाया जाता है, जैसे मंड, ग्लाइकोजन, सेल्यूलोज, काइटिन होता है या फिर काइटिन आदि आप बोल सकते हैं। फजल अली आयोग संबंधित है किससे? तो ये आपको हो जाएगा राज्यों के पुनर्गठन से, ऑप्शन नंबर डी होगा। राज्य पुनर्गठन आयोग के अध्यक्ष फजल अली थे। इनके अन्य सदस्य जो है पंडित हृदयनाथ कुंजरू और सरदार के एम पणिक्कर थे। राज्य पुनर्गठन अधिनियम जुलाई उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में पास किया गया। इसके अनुसार भारत में चौदह राज्य छह केंद्रशासित प्रदेश स्थापित किए गए। राज्य पुनर्गठन आयोग जो है उन्नीस सौ तिरपन में गठित किया गया था। ये आपका मैथ का क्वेश्चन है। आगे बढ़ते हैं। अगला कि ओडोमीटर एक उपकरण है जिसके द्वारा जो है मापन किया जाता है, तो दूरी का हो जाएगा ऑप्शन नंबर जो है डी सही होगा। ओडो यानी ऑडियोमीटर, यह उपकरण जो है ध्वनि की तीव्रता मापने में काम आता है। ऑडियोफोन, इसका उपयोग लोग सुनने में सहायक के लिए कान में लगाने के लिए करते हैं। बल धक्का देना, आकर्षित करना या खींचना, अभिकर्षित करना हो सकता है। शक्ति अदिश राशि, इसका एसआई मात्रक जूल सेकेंड है। यह अश्व शक्ति बराबर सात सौ छियालीस बराबर होता है, यानी सात सौ छियालीस वाट होता है। अपूर्वी चंदेला का संबंध किससे है? तो निशानेबाजी से, ऑप्शन नंबर सी। खिलाड़ी खेल दिया गया है, जैसे सीमा पुनिया की बात करते हैं डिस्कस थ्रोअर, नीरज चोपड़ा जो है भाला फेंक, मीराबाई चानू भारोत्तोलन, रानी रामपाल जो है हॉकी, दूती चंद की बात करते हैं तो धावक हो जाएगा। अगला है कि जब 1942 में अखिल भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने भारत छोड़ो आंदोलन छेड़ा, तब भारत का वायसराय कौन था? तो उस टाइम भारत का वायसराय देखेंगे तो आपका लिनलिथगो था, ऑप्शन नंबर ए होगा। अब इसको समझते हैं। लॉर्ड लॉर्ड लिनलिथगो 1936 से तिरालीस, इसके समय पहली बार प्रांतीय चुनाव कराया गया। एक सितंबर उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी को द्वितीय विश्व युद्ध जो है प्रारंभ हुआ। एक मई उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी में सुभाष चंद्र बोस ने फॉरवर्ड ब्लॉक नाम की एक नई जो है पार्टी बनाई। मार्च 1940 ईस्वी में लीग के लाहौर अधिवेशन में पहली बार पाकिस्तान की मांग किया गया। 8 अगस्त 1940 ईस्वी को अगस्त प्रस्ताव अंग्रेजों के द्वारा लाया गया। मार्च 1942 ईस्वी में जो है क्रिप्स मिशन भारत आया। उन्नीस सौ तिरालीस में बंगाल में भयानक अकाल पड़ा। लॉर्ड कर्जन उन्नीस सौ लॉर्ड कर्जन जो अठारह सौ निन्यानवे से उन्नीस सौ पाँच, कर्जन ने सन 1901 में सर कॉलिन स्टॉक मॉनक्रिफ की अध्यक्षता में एक सिंचाई आयोग एवं थॉमस रॉबर्टसन की अध्यक्षता में एक रेलवे आयोग की जो स्थापना किया। 1902 में सर एंड्रूस फ्रेजर की अध्यक्षता में एक पुलिस आयोग एवं सर थॉमस रेले की अध्यक्षता में विश्वविद्यालय आयोग की स्थापना किया। 1905 में उन्नीस सौ पाँच ईस्वी में बंगाल विभाजन। लॉर्ड रिपन की बात करते हैं अठारह सौ अस्सी अठारह सौ चौरासी हो जाएगा।
इसके स्थानीय स्वशासन की शुरुआत हुआ। इसके समय में ही भारत में सन अठारह सौ इक्यासी में सर्वप्रथम नियमित जनगणना करवाया गया। लॉर्ड लिटन 1876 से 1880। लिटन ने रिचर्ड स्ट्रेची की अध्यक्षता में अठारह सौ अठहत्तर ईस्वी में एक अकाल आयोग की जो है नियुक्ति किया गया। लिटन ने अलीगढ़ में एक मुस्लिम एंग्लो प्राच्य महाविद्यालय की स्थापना किया गया। ऐसी समष्टि पारस्परिक क्रिया जिसमें एक जाति को लाभ होता है और दूसरे को न लाभ होता है, न हानि, को क्या कहा जाता है? तो इसको जो है हम सहभोजिता कहते हैं। ऑप्शन नंबर देखेंगे तो डी होगा सहभोजिता। देखिए सहभोजिता का उदाहरण जो है आपका समुद्री एनिमोन दंशन सस्पर्श होते हैं जिनमें अनेक यानी जिनमें उनके बीच रहने वाले क्लाउन मछली का है। आम की आम की शाखा पर अधिपादप के रूप में उग, उगने वाले ऑडिट है ना, ऑडिक और वेल को पीठ आवास बनाने वाले बार्नेकल को फायदा होता है, जबकि आम के पेड़ और वेल को उनसे कोई लाभ नहीं होता है। परजीविता दो दो जातियों के बीच पारस्परिक संबंध जिसमें एक जाति को लाभ होता है जबकि दूसरी जाति को हानि, परजीविता कहलाती है। सहो सहोपकारिता सहोपकारिता दो जातियों के बीच संबंध जिसमें दोनों जातियों को लाभ होता है उसको जो है सहोपकारिता कहलाती है। कवक और प्रकाश संश्लेषी शैवाल या साइनोबैक्टीरिया के बीच घनिष्ठ सहोपा सहोपकारी संबंध का उदाहरण लाइकेन में देखा जाता है। इसी प्रकार कवकों और उच्च कोटि पादपों की जड़ों के बीच कवक मूल सहचर्य हैं। कवक मृदा से आवश्यक पोषक तत्वों के अवशोषों है ना अवशोषण में पाद अवशोषण में पादपों की सहायता करते हैं, जबकि बदले में पादप कवकों की ऊर्जा उत्पादी कार्बोहाइड्रेट देते हैं। परभक्षण एक जाति का जीव किसी दूसरे जाति पर भोजन के लिए निर्भर रहता है, उसे जो है परभक्षण कहते हैं। पोषी स्तर तक ऊर्जा स्थानांतरण के लिए संतान के रूप में कार्य करने के अलावा परभक्षी एक दूसरी महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। वे शिकार समिष्ट को नियंत्रण रखते हैं। अमेरिकी प्रशांत तट की चट्टानी अंतर्ज्वारीय समुदायों में पाइसेस्टर तारामीन एक महत्वपूर्ण परभक्षी है। निम्नलिखित में से कौन रामसर प्रस्ताव संधि यानी रामसर कन्वेंशन से संबंधित है? तो ये आपको हो जाएगा आर्द्र भूमि का संरक्षण, ऑप्शन नंबर जो है डी सही उत्तर होगा। वेटलैंड पर रामसर कन्वेंशन 2 फरवरी उन्नीस सौ इकहत्तर को कैस्पियन सागर के दक्षिणी छोर पर ईरानी शहर रामसर में अपनाया गया। एक अंतर सहकारी संधि है। रामसर संधि जो है उन्नीस सौ पचहत्तर में प्रभावी हुआ। एक, यह एक फरवरी उन्नीस सौ बयासी को भारत में लागू हुआ। भारत में मई 2024 तक कुल 80 रामसर साइट हैं। अस्सीवा रामसर साइट की बात करते हैं तो लागबुड सोलह रिजर्व वन तमिलनाडु है। भारत का सबसे बड़ा आर्द्रभूमि सुंदरवन वेटलैंड पश्चिम बंगाल तथा सबसे छोटा आर्द्रभूमि स्थल जो आपका रेणुका वेटलैंड हिमाचल प्रदेश में है। मराठा शासक छत्रपति शिवाजी की राजधानी का नाम क्या है? तो रायगढ़ हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए होगा। शिवाजी को मराठा साम्राज्य का संस्थापक कहा जाता है। शिवाजी ने मुगलों के प्रतिनिधि राजा जय जयसिंह के साथ जून सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में एक संधि कर ली। यह संधि जो है पुरंदर की संधि के नाम से प्रसिद्ध है। सोलह सौ छप्पन ईस्वी के शिवाजी ने रायगढ़ को अपनी राजधानी जो है बनाया। सौर सेल बनाने में प्रयुक्त किया जाने वाला तत्व कौन सा है? तो आपका सिलिकॉन होगा। सौर सेल ऐसे उपकरण है जो सौर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करते हैं। उन्हें फोटोवोल्टिक सेल के रूप में दोस्तों ये आपका जाना जाता है। सौर सेल को सिलिकॉन बाउल्स से बनाया जाता है। यह पॉली क्रिस्टलाइन संरचनाएं हैं जिनकी परमाणु संरचना जो है एकल क्रिस्टलीय होती है। जो क्रेल्स्की है ना, क्रेल्स्की विधि सौर सेलों को बनाने के लिए इस्तेमाल की जाने वाली सामान्य विधि है। भड़ला है ना, भड़ला सोलर पार्क राजस्थान बाईस सौ छियालीस बाईस सौ पैंतालीस मेगावाट क्षमता। पावागढ़ सोलर पार्क कर्नाटक दो हज़ार पचास मेगावाट क्षमता। कुरनूल सोलर पार्क आंध्र प्रदेश एक हज़ार मेगावाट क्षमता। रीवा सोलर पार्क मध्य प्रदेश सात सौ पचास मेगावाट क्षमता होगा। सबसे तेज हिमकरण यानी हिमीकरण विधि जिसमें तरल नाइट्रोजन या कार्बन डाइऑक्साइड का उपयोग किया जाता है, तो इसका आंसर हो जाएगा इमर्सन फ्रीजिंग हो जाएगा। देखिए इमर्सन फ्रीजिंग यहाँ पर देखिए थोड़ा सा टाइप मिस्टेक है। व्यावसायिक रूप से जुड़े यहाँ पर जमे हुए खाद्य पदार्थों को तैयार करने के लिए यहाँ पर देखिए पता नहीं क्या लिखा गया है, संधि या जो भी है, ताकि खाद्य उत्पादन उत्पाद को लंबे समय तक जो है खपत के लिए उपयुक्त रखा जा सकते हैं। यह प्रक्रिया पदार्थ को आयु के साथ साथ प्रसंस्कृत है ना, प्रसंस्कृत पदार्थों की गुणवत्ता एवं स्वाद भी बनाए रखने के लिए मदद करता है। यह मुख्यतः मांस उत्पादों को छः से दस सेकंड के बीच तरल नाइट्रोजन के संपर्क में रखा जाता है। इस प्रकार फ्लैश है ना, फ्लैश फ्रीजिंग महत्वपूर्ण विटामिन और पोषक तत्वों की लॉग लॉग है ना, लॉक करने में मदद करती है, लॉक करने में मदद करता है। अगला है कि इस प्रक्रिया द्वारा जो है कच्चे एवं पके हुए फल सब्जियों दोनों को संरक्षित किया जाता है, संरक्षित किया जाता है।
अगला है कि क्वेश्चन नंबर इक्यावन बोला कि किस संस्थान ने इसरो के उपयोग के लिए C thirty two L H two cryogenic propellant है ना, प्रोपेलेंट टैंक टैंक जो है विकसित किया है। तो आंसर आपको हो जाएगा Hindustan aeronautics limited, option number C सही होगा। इस टैंक का निर्माण जो है G S L V M के थर्ड लॉन्चिंग वाहन की पेलोड क्षमता को चार टन से बढ़ाकर छः टन करने के लिए किया गया था। हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड की स्थापना 1940 ईस्वी में किया गया था। इसका मुख्यालय जो है बेंगलुरु में स्थित है। भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड की स्थापना उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में किया गया था। इसका मुख्यालय नई दिल्ली में स्थित है। भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड की स्थापना उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में किया गया था। इसका मुख्यालय बंगलुरु में स्थित है। आगे हमारा है बोला कि national aeronautics and space administration एक सरकारी सरकारी अमेरिकी अंतरिक्ष संस्थान है। इसका गठन 29 जुलाई उन्नीस सौ अंठावन को किया गया था। मुख्यालय की बात करते हैं तो वाशिंगटन डीसी में स्थित है। चलिए अगला हमारा क्वेश्चन है कि एक खाद्य श्रृंखला में निम्नलिखित में से सर्वाधिक संख्या किसकी होती है? तो ये आपको जगह अपघटक का हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी होगा अपघटक। देखिए उत्पादों की श्रेणी में वनस्पतियों को रखा जाता है, ये स्वपोषी होते हैं। सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में प्रकाश संश्लेषण की क्रिया द्वारा भोजन का निर्माण करते हैं। उत्पादक एक ही प्रकार का होता है अपघटक। देखिए अपघटकों अपघटकों जैसे जीवाणु, कवक आदि द्वारा जटिल कार्बनिक पदार्थों को सरल अकार्बनिक पदार्थों जैसे कार्बन डाइऑक्साइड, जल एवं पोषक तत्वों में विघटित करने की प्रक्रिया को अपघटन कहते हैं। प्रथम श्रेणी उपभोक्ता अथवा देखिए शाकाहारी, ये उपभोक्ता अपना भोजन सीधे उत्पादकों जैसे हरे पौधों से प्राप्त करते हैं, इन्हें शाकाहारी कहते हैं, जैसे गाय, बकरी, भैंस, चूहा, हिरन, खरगोश। द्वितीय श्रेणी की उपभोक्ता जैसे मांसाहारी, द्वितीय श्रेणी के उपभोक्ता भोजन के लिए शाकाहारी जंतुओं का भक्षण करते हैं, इन्हें मांसाहारी कहते जैसे जैसे बोलेंगे तो मेढक, सांप, ये सब जो है होते हैं। अगला है कि आज तक प्रदान किए गए परमवीर चक्र पुरस्कारों की कुल संख्या कितना है? तो 21 हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। देखिए जनवरी 2024 वीरता यानी वीरता पुरस्कार युद्धकालीन जैसे परमवीर चक्र, महावीर चक्र, वीर चक्र। शांतिकालीन की बात करते हैं तो अशोक चक्र, कीर्ति चक्र और शौर्य चक्र। परमवीर चक्र यह युद्ध युद्ध काल में दिया जाने वाला सर्वोच्च वीरता पुरस्कार है। यह शांतिकालीन सर्वोच्च वीरता पुरस्कार अशोक चक्र के समानांतर होता है। महावीर चक्र यह युद्ध काल में दिया जाने वाला दूसरा सबसे बड़ा वीरता पुरस्कार है। यह शीतकालीन सॉरी यह शांतिकालीन वीरता पुरस्कार कीर्ति चक्र के सम, समानांतर होता है। वीर चक्र यह युद्ध काल में दिया जाने वाला तीसरा सबसे बड़ा वीरता पुरस्कार है। यह शांतिकालीन वीरता पुरस्कार शौर्य चक्र के सम्मान समानांतर जो है होता है। अशोक चक्र शांति काल में दिया जाने वाला सर्वोच्च वीरता पुरस्कार है। कीर्ति चक्र शांति काल में दिया जाने वाला दूसरा सर्वोच्च वीरता पुरस्कार है। और शौर्य चक्र की बात करते हैं, शौर्य चक्र तो शांति काल में दिया जाने वाला तृतीय सर्वोच्च वीरता पुरस्कार है। इनमें से एक आवश्यक अमीनो एसिड कौन सा है? तो ये आपको हो जाएगा ल्यूसिन, ऑप्शन नंबर बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा भारत में जाति प्रथा का वर्णन नहीं है? ऑप्शन नंबर सी, विवाह समूह के सदस्यों के बाहर ही हो सकता है, ऑप्शन नंबर सी। अब इसको समझते हैं। देखिए, दुर्भाग्यवश वही जाति प्रथा जिसे सामाजिक संगठन को नष्ट होने से रक्षा करने के साधन के रूप में विकसित किया गया था, आज उसी की उन्नति में बाधक नहीं, बाधक बनी रही है। डॉक्टर राधाकृष्णन। भारत में सामाजिक प्रथा के रूप में मूल्य, मूल रूप से दो अलग-अलग अवधारणाएं शामिल है, वर्ण और जाति। वर्ण को व्यक्ति का वर्ण वर्ग कहा जाता है। इसके अतिरिक्त चार श्रेणियां ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र हैं। जहां वर्ण का निर्धारण आपके निजी व्यवसाय, संस्कृति और स्वभाव से किया जाता है, वही जाति का निर्धारण जो है आपके जन्म, वंश, परिवार से किया जाता है। भारतीय समाज की छह विशेषताएं। इस जाति समूहों द्वारा समाज का खंडों में विभाजन, जातियों सॉरी जाति समूहों के बीच ऊंच नीच का प्रायः निश्चित तारतम्य, खान पान और सामाजिक व्यवहार संबंधित प्रतिबंध, नागरिक जीवन तथा धर्म के विषय में विभिन्न समूहों की अनर्हताएं तथा विशेषाधिकार, पेशे के चुनाव में पूर्ण स्वतंत्रता का अभाव, विवाह अपनी जाति के अंदर करने का नियम हो जाएगा। चलिए अगला हमारा क्या है देख लेते हैं। बोला कि एलर्जन के प्रति एलर्जन के प्रति सबसे प्रचुर मात्रा में बनने वाले प्रतिरक्षियां हैं, तो ये आपका ऑप्शन नंबर ए सही आंसर होगा। देखिए आईजीई टेस्ट एक एलर्जी टेस्ट है जो रक्त में मौजूद इम्यूनो ग्लोबुलिन की संपूर्ण मात्रा का पता लगाने के लिए किया जाता है। एंटीबॉडी एक तरह के अनुकूलन अनुकूल प्रतिरक्षा प्रणाली का हिस्सा होती है जो सिखाती है कि किसी खास तरह के रोगाणु की पहचान कैसे करनी है और उसे सख्त सॉरी उसे ख़त्म कैसे करना है। इन्हें इम्यूनोग्लोबिन ग्लोबिन्स भी कहते हैं और आईजी के रूप में प्रदर्शित की जाती है। इसके पांच प्रकार के होते हैं, जैसे I G I G G, I G M, I G A, I G D और आई जी ई कहा जाता है। इसमें आई जी जी और आई जी एम शरीर के खून में रहती है और दूसरे अंगों तक पहुंचती है। एंटीबॉडी हमारे शरीर में खास सफ़ेद रक्त कोशिकाओं से जुड़ी होती हैं जिसे बी टाइप कोशिका कहते हैं। आलू सॉरी माफ़ कीजिएगा दोस्तों, कभी कभी जो मास्टर वीडियो बनता है तो पढ़ते पढ़ते बाय मिस्टेक हो ही जाता है। आंसू, लार, माँ के दूध में आईजीए इम्यूनोग्लोबिन पाया जाता है। चलिए आगे पढ़ेंगे। अगला हमारा पॉइंट क्या दिया गया है, जैसे श्वसन तंत्र और पाचन तंत्र की सुरक्षा प्रदान करने वाला इम्यूनो है ना इम्यूनोग्लोबिन है। सबसे बड़े आकार का इम्यूनोग्लोबिन आईजीएम है। सबसे अधिक पाया जाने वाला इम्यूनोग्लोबिन आईजीजी है। सबसे कम पाया जाने वाला सबसे कम पाया जाने वाला जो है आपका इम्यूनोग्लोबिन आईजीडी है। बाहरी कोशिका को नष्ट करने वाला जो आपका इम्यूनोग्लोबिन आईजीएम और आईजीजी है। कोशिका द्रव्य क्लोरोप्लास्ट एवं माइटोकॉन्ड्रिया के राइबोसोम्स क्रमशः हैं, तो आपका अस्सी, सत्तर और सत्तर हो जाएगा। देखिए कोशिका द्रव्य यह कोशिका में केंद्रक एवं कोशिका झिल्ली के बीच रहता है। हरित लवक यह हरा रंग का होता है क्योंकि इसके अंदर एक हरे रंग का पदार्थ पर्णहरित होता है। इसी के सहायता से पौधा प्रकाश संश्लेषण करता है और भोजन बनता बनाता है। इसलिए हरित लवक को पादप कोशिका की रसोई घर कहते हैं। इसमें राइबोसोम जो है दोस्तों पाया जाता है। माइटोकॉन्ड्रिया, इसकी खोज जो है अल्टमैन ने अठारह सौ छियासी ईस्वी में किया था। बेंडा ने इसका नाम जो है माइटोकॉन्ड्रिया दिया था। यह कोशिका का श्वसन स्थल है। इसे कोशिका का शक्ति केंद्र यानी पावर हाउस ऑफ सेल कहते हैं। माइटोकॉन्ड्रिया के आघात्री में एकल वृत्ताकार डीएनए अणु व कुछ आरएनए, राइबोसोम्स तथा प्रोटीन संश्लेषण के लिए आवश्यक घटक मिलते हैं। माइटोकॉन्ड्रिया विखंडन द्वारा जो है विघटित होती है। राइबोसोम सर्वप्रथम रॉबिन्स एवं ब्राउन ने उन्नीस सौ तिरपन में पादप कोशिका में तथा जी ई पेलेट ने उन्नीस सौ तिरपन में जंतु कोशिका में राइबोसोम्स को देखा। उन्नीस सौ अंठावन ईस्वी में रॉबर्ट रॉबर्ट ने इसका जो है नामकरण किया। यह आरएनए नामक अम्ल व प्रोटीन की बनी होती है। इसे प्रोटीन की फैक्ट्री कहते हैं। यूकैरियोटिक राइबोसोम्स 80 व प्रोकैरियोटिक राइबोसोम 70 प्रकार के होते हैं। यह एस स्वेडवर्गस इकाई है। गाल्जी उपकरण देखिए कैमिलो है ना, कैमिलो गोल्जी ने पहली बार केंद्रक के पास घनी रंजित जालिवा जालिकावत संरचना तंत्रिका कोशिका में देखा था। उन उसके है ना उनके नाम पर गाल्जी काय रखा गया। यह बहुत सारी चपटी डिस्क आकार की थैली या कुंड से मिलकर बनी होती है। ये एक दूसरे के समानांतर ढेर के रूप में मिलते हैं जिसे जलिकाय कहते हैं। गाल्जी काय का मुख्य कार्य द्रव्य को संवेष्टित है ना संवेष्टित कर अंतर कोशिकाएं लक्ष्य तक पहुंचाना या कोशिका के बाहर श्रवण करना। गाल्जी काय ग्लाइकोप्रोटीन व ग्लाइकोलिपिड का प्रमुख स्थल है।
अगला है कि लयन काय, यह झिल्ली पुटिका संरचना होती है जो संवेष्टन विधि द्वारा जो है गाल्जिकाय में बनते हैं। पृष्ठ पृथकीकृत लयन काय पुटिकाओं में पुटिकाओं में सभी प्रकार की जल अपघटकीय एंजाइम जैसे hydro hydrolases, lipases, protein protein veg व कार्बोहाइड्रेट मिलते हैं जो अम्लीय परिस्थितियों में सर्वाधिक सक्रिय होते हैं। ये enzyme carbohydrate, protein, lipid, nucleic अम्ल आदि के पाचन में सक्षम है। अंतर्द्रव्य जलिका, जैसे इसको देख लेते हैं, बोला कि इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी से अध्ययन के पश्चात यह पता चला चला कि यूकैरियोटिक कोशिका के कोशिकाओं में चपटे आपस में जुड़े थैले युक्त छोटी नली, नलिकावत जलिका तंत्र बिखरा रहता है जिसे अंतर्द्रव्य जलिका कहते हैं। राइबोसोम्स राइबोसोम अंतर यानी अंतर्द्रव्य जलिका के बाहरी सतह पर चिपके रहते हैं जिसे अंतर्द्रव्य जलिका के सतह पर यहाँ राइबोसोम्स मिलते हैं, उसे खुरदुरी अंतर्द्रव्य जलिका कहते हैं। राइबोसोम के अनुपस्थिति पर अंतर्द्रव्य जलिका चिकनी लगती है जिसे जो है चिकनी अंतर्द्रव्य जलिका कहते हैं। यह प्राणियों में लिपिड संश्लेषण के मुख्य स्थल होते हैं। लिपिड की भांति स्टेरॉयड क्या लिखा गया है आपका, स्टेरॉयडल हार्मोन चिकने अंतर्द्रव्य जलिका में होते हैं। चलिए आगे हमारा है, भारत में फ्यूचर इंजीनियरिंग प्रोग्राम किसके द्वारा जो है आपका शुरू किया गया था? तो ये आपको हो जाएगा आज अमेजन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर देखेंगे तो बी होगा अमेजन। अमेजन देखिए संस्थापक जो आपका जेफ बेजोस, स्थापना पाँच जुलाई उन्नीस सौ चौरानवे, मुख्यालय सिएटल यूएसए। गूगल की बात करते हैं, संस्थापक जो है आपके लैरी पेज एवं सर्गे ब्रिन है ना, सर्गे ब्रिन है। स्थापना चार सितंबर उन्नीस सौ अट्ठासी, मुख्यालय माउंट ब्लू कैलिफोर्निया है यानी यूएसए। अब विप्रो की बात करते हैं तो संस्थापक जो है अजीम प्रेमजी, स्थापना 29 सितंबर 1945, मुख्यालय Bengaluru. TCS Tata consultancy services, संस्थापक फकीरचंद कोहली, स्थापना एक अप्रैल उन्नीस सौ अड़सठ, मुख्यालय आपका मुंबई में है। चलिए अगला हमारा है, बयालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम ने कुछ विषय राज्य सूची से समवर्ती सूची में डाल दिए, इनमें से कौन से नीचे गलत उल्लिखित हैं? तो कौन सा गलत है दोस्तों? तो इसका आंसर देखेंगे तो ऑप्शन नंबर डी वन स्थानीय सरकार गलत उल्लिखित है। देखिए इस संशोधन के तहत सातवें अनुसूची के अंतर्गत समवर्ती सूची में राज्यों की सूची में पांच विषय जो है शामिल किया गया है: शिक्षा, वन, वजन और माप, वन्यजीवों एवं पक्षियों का संरक्षण, न्याय प्रशासन। प्रस्तावना में तीन प्रकार समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और अखंडता शब्द जोड़ा गया है। बयालीसवां संविधान संशोधन द्वारा नीति निर्देशक तत्वों में अनुच्छेद उनतालीस का क, तिरालीस का क, अड़तालीस का क को जो है शामिल किया गया है।
नया भाग चार का क जोड़ा गया, जिसमें नागरिकों के लिए दस मौलिक कर्तव्य जोड़े गए। ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य छियासीवां संविधान संशोधन अधिनियम 2002 द्वारा जो है जोड़ा गया था। एवं माता पिता या संरक्षण द्वारा छः से चौदह वर्ष के बच्चों के लिए अनिवार्य एवं निःशुल्क शिक्षा का प्रावधान किया गया है। अनुच्छेद चौहत्तर का क्लॉज वन संशोधन किया गया, जिसके अनुसार कैबिनेट की सलाह मानने के लिए राष्ट्रपति को बाध्य किया गया। चौवालीसवां संविधान संशोधन द्वारा यह प्रावधान किया गया कि राष्ट्रपति कैबिनेट की सलाह को एक बार पुनर्विचार के लिए भेज सकते हैं, किंतु पुनर्विचार के पश्चात दी गई राज राय राष्ट्रपति के लिए बाध्यकारी होगी। किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन की अवधि को एक बार में छः माह से बढ़ाकर जो है एक वर्ष कर कर दिया गया है और लोकसभा और विधानसभा के कार्यकाल को पाँच वर्ष से बढ़ाकर छः वर्ष कर दी गई, किंतु चौवालीसवां संविधान संशोधन द्वारा जो है पुनः पाँच वर्ष इसको जो है कर दिया गया। संसद एवं विधानसभाओं से कोरम की आवश्यकता की समाप्ति की गई, जिससे चौवालीसवां संविधान संशोधन द्वारा कोरम की व्यवस्था को पूर्ववत रखा गया। बयालीसवां संविधान संशोधन को लघु संविधान के रूप में जाना जाता है तथा इसे जो है स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश को जो है प्रभावी बनाया। अगला है कि दाई दीदी क्लिनिक योजना किस राज्य द्वारा जो है प्रारंभ किया गया? तो ये आपको हो जाएगा छत्तीसगढ़, ऑप्शन नंबर देखेंगे तो बी होगा, छत्तीसगढ़ इसका राइट आंसर होगा। ये आपका मैथ का क्वेश्चन दिया गया है तो आप आराम से ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। सप्त क्रांति की अवधारणा को प्रतिपादित किया गया था किसके द्वारा या फिर आ, किसने किया था? ऑप्शन नंबर देखेंगे तो आपका ए होगा, जैसे राम मनोहर लोहिया द्वारा जो है प्रतिपादन किया गया था। डॉक्टर राम मनोहर लोहिया, जन्म जो है तेईस मार्च 1910 को आ, लिखा गया है अकबरपुर उत्तर प्रदेश में हुआ था। समाजवाद पर लोहिया का विचार, लोहिया ने ऐसी पांच प्रकार की असमानताओं को चिन्हित किया जिन जिनमें जिनसे एक साथ लड़ने की आवश्यकता है। जैसे स्त्री और पहला जो है आपका स्त्री और पुरुष के बीच असमानता, त्वचा के रंग के आधार पर असमानता, जाति आधारित असमानता, कुछ देशों द्वारा दूसरे देशों पर औपनिवेशिक शासन, आर्थिक असमानता। इन पांच असमानताओं के खिलाफ उनके संघर्ष ने पांच क्रांत क्रांतियों का गठन किया। इन सूची में उनके द्वारा दो और क्रांतियों को जो है जोड़ा गया है। जैसे छठा की बात करते हैं तो नागरिक स्वतंत्रता के लिए क्रांति यानी निजी जीवन पर अन्यायपूर्ण अतिक्रमण के खिलाफ। सातवां जो है आपका सत्याग्रह के पक्ष में हथियारों का त्याग कर अहिंसा के मार्ग का अनुसरण करने के लिए क्रांति। ये सात क्रांतियां या सप्त क्रांति लोहिया के लिए जो है समाजवाद का आदर्श था। मृत्यु जो है बारह अक्टूबर उन्नीस सौ सड़सठ। बीवी गिरी के बारे में समझते हैं। इनका जन्म जो है दस अगस्त उन्नीस सौ अठारह भारत के चौथे राष्ट्रपति थे। वर्ष 1975 में इन्हें भारत रत्न से जो है सम्मानित किया गया। मृत्यु जो है चौबीस जून 1980। रामास्वामी नायकर। जस्टिस पार्टी की स्थापना 1917 में पी त्यागराज एवं टी एम नायर ने, जिसका उद्देश्य सामाजिक समानता की स्थापना करना था। उन्नीस सौ सैंतीस में रामास्वामी नाय, नायकर इस पार्टी के सभापति बने। इन्होंने अस्पृश्यता के खिलाफ जो है अभियान भी चलाया था। महात्मा गांधी के बारे में समझते हैं। इनका जन्म जो है 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर, वर्ष अठारह सौ, उन्नीस सौ अठारह में इन्होंने गुजरात के खेड़ा जिले के किसानों का समर्थन करने हेतु एक सत्याग्रह का जो है आयोजन किया। 1919 में रोलेट एक्ट के विरुद्ध राष्ट्र, राष्ट्रव्यापी सत्याग्रह शुरू करने का फैसला किया। मृत्यु जो है तीस जनवरी अठारह, तीस जनवरी जो है उन्नीस सौ अड़तालीस में इनका मृत्यु हो गया। ग्रीष्म ऋतु में होने वाली वर्षा को कहा आम्र वर्षा नाम से दोस्तों जाना जाता है, तो ये आपको जो केरल ऑप्शन नंबर बी होगा। आम्र वर्षा आम की फसल के लिए जो है काफ़ी उपयोगी है। यह वर्षा केरल तथा पश्चिम के तटीय मैदानों भागों में होता है। राजस्थान में शीत ऋतु में होने वाली वर्षा को जो है मावठ कहते हैं। ग्रीष्म ऋतु में चलने वाली आर्द्र हवाएं पूर्वी भारत में नॉर्वेस्टर एवं बंगाल में काल बैसाखी के नाम से दोस्तों ये आपका जाना जाता है। छोटे उपग्रहों को प्रक्षेपित करने के लिए देश का स्पेस पोर्ट विकसित किया जा रहा है, जो किस राज्य में है? तो ये आपको तमिलनाडु, ऑप्शन नंबर देखेंगे तो बी होगा तमिलनाडु। देखिए भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन तमिलनाडु के तुतुकुड़ी जिले के एक नया उपग्रह प्रक्षेपण केंद्र स्थापित करेगा। इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन जो है इसका फुल फॉर्म होता है इसरो का। स्थापना 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर, मुख्यालय बेंगलुरु कर्नाटक। अध्यक्ष की बात करते हैं तो doctor M, doctor S Somanath. Gangaikonda Cholapuram का निर्माणकर्ता कौन है? तो आंसर होगा राजेंद्र प्रथम, ऑप्शन नंबर डी। संस्थापक विजयालय 850 से 887। राजधानी तंजा, तंजाय, तंजौर या फिर तंजावुर था। तंजावुर का वास्तुकार जो है कुंजराम, कुंजरामलन राजाराम पेरू थनचन। विजयालय ने नरकेसरी की उपाधि जो है धारण किया था। चंद्र राजेंद्र प्रथम 1014 से 44। चोल साम्राज्य का सर्वाधिक विस्तार राजेंद्र प्रथम के शासनकाल में हुआ था। बंगाल के पाल शासक महिपाल को पराजित करने के बाद राजेंद्र प्रथम ने गंगेकोंड चोल की उपाधि धारण की और नवीन राजधानी गंगेकोंड चोलपुरम के निकट चोल गंगम नामक विशाल तालाब का निर्माण कराया। शैव संत ईशान शिव पंडित राजेंद्र प्रथम के गुरु थे।
राज राज प्रथम नौ सौ पचासी से एक हज़ार चौदह। राज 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 प्रथम श्रीलंका के विजित प्रदेशों को चोल साम्राज्य का एक नया प्रांत मामुंडी चोल मंडम मंडलम बनाया और चोल सॉरी पोल पोलनरुवा को इसकी राजधानी बनाया। राज राज प्रथम शैव धर्म का अनुयायी था। इसने तंजौर में राज राजेश्वर शिव मंदिर का बनाया, यानी शिव मंदिर बनाया। तोलुंग कोलो है ना, कोलुंग कोलोतुंग प्रथम कोलोतुंग प्रथम एक हज़ार सत्तर से लेकर के ग्यारह सौ बाईस। तमिल तमिल कवियों में जयगोन है ना, जयगोंदर प्रसिद्ध कवि था जो कुलोतुंग प्रथम का राजकवि था। इसकी रचना जो है आपका कलिंग तुपर्णी है। ये मैथ का क्वेश्चन है। आगे देखते हैं अगला हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सड़सठ। नाभिकीय रिएक्टर का वह अवयव अभिक्रिया को नियंत्रित करता है, तो आंसर होगा आपका नियंत्रण छड़ हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। परमाणु भट्टी, देखिए यह एक ऐसी युक्ति है जिसमें यूरेनियम का नियंत्रण विखंडन कराकर विद्युत उत्पन्न की जाती है, इसे परमाणु भट्टी या फिर नाभिकीय रिएक्टर कहते हैं। प्रथम नाभिकीय रिएक्टर वैज्ञानिक एनरिको फर्मी के निर्देशन 1942 में शिकागो विश्वविद्यालय में बनाया गया था। इसके तीन भाग होते हैं, जिसमें से नाभिकीय रिएक्टर, देखिए ईंधन के रूप में यूरेनियम 235 या फिर प्लूटोनियम दो सौ उनतालीस का प्रयोग किया जाता है। मंदक, मंदक इसका कार्य न्यूट्रॉनों की गति के मंद करना, इसके लिए भारी जल डी टू ओ ग्रेफाइट अथवा बेरिलियम ऑक्साइड प्रयुक्त किए जाते हैं। भारी जल डी टू ओ सबसे अच्छा मंदक है। क्रिया दर नियंत्रण कैडमियम जिसे न्यूट्रॉन अवशोषण पदार्थ से बनी नियंत्रण छड़ों द्वारा जो है किया जाता है। नियंत्रण छड़, देखिए इसके लिए कैडमियम या फिर बोरान की छड़ का उपयोग किया जाता है। विखंडन के दौरान तीन नए न्यूट्रॉनों में से दो, दो को अवशोषित कर लेता है। उपयोग, इससे प्राप्त नाभिकीय ऊर्जा से विद्युत ऊर्जा प्राप्त किया जा सकता है। रिएक्टर में अनेक प्रकार के समस्थानिक उत्पन्न किया जा सकता है, जिसका उपयोग चिकित्सा विज्ञान, कृषि आदि में किया जा सकता है। आप अच्छे से याद रखिएगा। अगला है कि वेबर के अनुसार निम्न में से कौन सा पारंपरिक सत्ता का स्रोत है, तो ये आपका नौकरशाही हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। जन्म 21 अप्रैल अठारह में पश्चिम जर्मनी में हुआ। मैक्स वेबर एकमात्र ऐसे विचारक थे जिन्होंने नौकरशाही को लोकतंत्र का आदर्श प्रतिरूप माना है। मैक्स वेबर ने सन 1920 में अपनी पुस्तक सामाजिक और आर्थिक संगठन का सिद्धांत में नौकरशाही से संबंधित सिद्धांत को प्रस्तुत किया है। मैक्स वेबर ने समाजशास्त्र को विज्ञान बनाने में महत्वपूर्ण योगदान दिया और इसलिए समाजशास्त्र का प्रतिस्थापक, प्रतिस्थापक जनक कहा जाता है। किंग्सले डेविस ने मैक्स वेबर को आधुनिक समाजशास्त्र की एक केंद्रीय अध्ययन माना है। सामाजिक क्रिया के विषय में सर्वप्रथम अल्फ्रेड मार्शल ने विचार व्यक्त किए। उन्होंने गतिविधि की अवधारणा को जो है प्रतिपादित किया है।
अगला है क्वेश्चन नंबर उनहत्तर देख लेते हैं। बोला कि भारत के संसदीय प्रणाली में शून्यकाल का आशय क्या है। देखिए शून्यकाल का आशय देखेंगे तो प्रश्नकाल और काल सूची की अगली मद के बीच का समय जब सदस्य अध्यक्ष की अनुमति के बिना कोई विषय उठाते हैं। ऑप्शन नंबर सी। देखिए संसद के दो दोनों सदनों में प्रश्नकाल के ठीक बाद के समय को शून्यकाल कहा जाता है। यह बारह बजे प्रारंभ होता है और एक बजे दिन तक जो है चलता है। शून्यकाल का लोकसभा या राज्यसभा की प्रक्रिया तथा संचालन नियम में कोई उल्लेख नहीं है। यह काल अर्थात बारह बजे से एक बजे तक के समय को शून्यकाल का नाम समाचार पत्रों द्वारा जो है दिया गया है। इस काल के दौरान सदस्य अविलंबीय महत्व के मामलों को उठाते हैं तथा उस पर तुरंत कार्यवाही चलाते हैं। वर्तमान में शून्यकाल एक बजे से दो बजे तक चलता है। भारत में शून्यकाल की शुरुआत जो है उन्नीस सौ बासठ से हुआ है। अगला है कि प्यूरा का अर्थ क्या है, तो provision of urban amenities to rural areas हो जाएगा। अगला है कि इम्पैक्स ए इंडेक्स है। इम्पैक्स एक इंडेक्स है जिसका पूरा विश्लेषण किसमें है, तो प्रवासी मजदूर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर देखेंगे तो डी होगा। अगला है बोला कि फिलिप स्प्रेट नामक अंग्रेज को, तो मेरठ षड्यंत्र केस में, देखिए मेरठ षड्यंत्र मामला एक विवादास्पद मामला था। मार्च उन्नीस सौ उनतीस में ब्रिटिश सरकार ने इकतीस श्रमिक नेताओं को बंदी बना लिया था तथा मेरठ लाकर उन पर मुकदमा चलाया। इनमें तीन ब्रिटिश साम्यवादी फिलिप स्प्रेड, बेन ब्रेडले तथा लेस्टर हंसिचन भी थे इसमें। देखिए लाहौर षड्यंत्र केस उन्नीस सौ उनतीस, भगत सिंह के नेतृत्व में पंजाब के क्रांतिकारी ने सत्रह दिसंबर उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी को लाहौर के तत्कालीन सहायक पुलिस कप्तान सैंडर्स को गोली मार दी। इसे लाहौर षड्यंत्र के नाम से दोस्तों आपको जाना जाता है। लाहौर षड्यंत्र केस के तहत भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त के साथ एच एस आर ए के अन्य सदस्य पर भी जो है मुकदमा चलाया गया। जेल में बंद क्रांतिकारियों ने राजनीतिक कैदी का दर्जा प्राप्त करने के लिए जो है भूख हड़ताल किया था। भूख हड़ताल में भूख हड़ताल पर बैठे जतिन दास की चौंसठ दिन के बाद मृत्यु हो गया। भगत सिंह, सुखदेव तथा राजगुरु पर मुकदमा चलाकर फांसी की सजा जो है सुनाई गई। तेईस मार्च उन्नीस सौ इकतीस को भगत सिंह, सुखदेव तथा राजगुरु को फांसी दिया गया। चटगांव शस्त्रागार कांड कांड है ना, चटगांव शस्त्रागार कांड। बंगाल में सूर्य सेन यानी जो गांधी जी के असहयोग आंदोलन के सक्रिय नेता थे, इंडियन रिपब्लिकन आर्मी यानी I R A की स्थापना की। चटगांव जो कि बंगाल का एक बंदरगाह क्षेत्र था, सूर्य सेन वहाँ के वहाँ राष्ट्रीय विद्यालय में जो है शिक्षक के रूप में कार्यरत थे।
सूर्य सेन ने रिपब्लिक आर्मी के सदस्यों के साथ मिलकर 18 अप्रैल 1930 को चटगांव शस्त्रागार पर जो है हमला कर दिया। 16 फरवरी 1933 को सूर्य सेन को गिरफ्तार कर लिया गया और उन पर मुकदमा चलाकर अंततः 12 जनवरी 1934 को उन्हें जो है फांसी पर लटका दिया। भिखाजी रुस्तम कामा को भारतीय क्रांति की मां भी कहा जाता है। कानपुर षड्यंत्र केस, ये सब क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए, कानपुर षड्यंत्र केस साम्यवादी आंदोलन के नेता के विरुद्ध था। भारत में क्रांतिकारी गतिविधियां चलाने और षड्यंत्र के आरोप में इक्कीस फरवरी 1924 को अंग्रेजों ने एम एन रॉय, श्रीपाद अमृत डांगे, गुलाम हुसैन रामचरण लाल शर्मा तथा सिंगरावेलू चेट्टियार को कानपुर में गिरफ्तार कर लिया गया। अंतिम रूप अंतिम रूप से मुकदमा नलिनी गुप्ता, मुजफ्फर अहमद उस्मानी और डांगे पर चलाया गया और चारों को जो है चार साल की सजा मिली। दिसंबर 1925 में बम्बई में सिंगरावेलू चेट्टियार द्वारा विभिन्न कम्युनिस्ट समूहों को संगठित कर भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना की गई। नामदफा नेशनल पार्क किस राज्य में स्थित है? अरुणाचल प्रदेश। मानस राष्ट्रीय उद्यान काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान असम में है। पेरियार वन्यजीव अभ्यारण्य, पराम्बिकुलम वन्यजीव अभ्यारण्य केरल में है। भितरकर्णिका राष्ट्रीय उद्यान, सिमलीपाल वन्यजीव अभ्यारण्य एवं राष्ट्रीय उद्यान नंदनकान नंदनकानन वन्य वन्यजीव अभ्यारण्य, ये सब जो है आपको उड़ीसा में देखने को मिलता है। केबुल लामजाओ राष्ट्रीय उद्यान जो है आपको मणिपुर में देखने को मिलता है। अगला है कि हाल ही में किस राज्य में भारत के सर्वोच्च ऊंचाई वाले हर्बल पार्क का जो है उद्घाटन किया गया? तो आंसर होगा उत्तराखंड, ऑप्शन नंबर जो है सी होगा। निम्नलिखित में से किस देश ने हाल ही में जिरकॉन हाइपरसोनिक मिसाइल का जो है पनडुब्बी से टेस्ट फायर किया है, टेस्ट फायर किया है? तो इसका आंसर आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी रूस हो जाएगा दोस्तों, रूस इसका सही होगा। निम्नलिखित में से के निम्नलिखित में से समूह का उदाहरण जो है कौन सा है? तो परिवार के सदस्य, ऑप्शन नंबर डी। देखिए इसको पढ़ते हैं कि प्रत्येक मनुष्य एक लक्ष्य की प्राप्ति के लिए संघर्ष करता है। लक्ष्य जितना अधिक स्पष्ट होता है, समूह के सदस्यों में परस्पर अंतःक्रिया और सहयोग उतना ही अधिक होती है। समूह की एक रचना होती है और लोग सोचते हैं कि वे समूह का एक अंग है और उनमें अपनेपन की अनुभवी होती अनुभूति होती है। भौतिक स्तर पर किसी उद्देश्य के लिए समूह समूहित समूह सामूहिकता को समूह समूह कह सकते हैं। दारोगा की तैयारी करने वाले विद्यार्थियों का एक समूह होता है। बैंक अधिकारियों की एक समिति, एक समूह, फुटबॉल खेलने वाली वाले की एक टीम भी समूह होता है, आदि आदि। इन सारे समूहों का अस्तित्व केवल भौतिक स्तर पर होता है और ये सीधा आ, एक सेकेंड, ये सीधा आमने सामने के परस्पर जो है अंतःक्रिया करते हैं। वे लोग जिसमें कतिपय समान विशेषता विशेषताएं होती हैं वे सभी समूह बनाते हैं। उदाहरण के लिए एक कक्षा के सभी सिख विद्यार्थी एक समूह को समूह जो है कहे जा सकते हैं। सामान्य रूप से समूह दो प्रकार के होते हैं, प्राथमिक समूह और गौण समूह। प्राथमिक समूह, देखिए प्राथमिक समूह में विशेषकर निरंतर निकट और प्रत्यक्ष साहचर्य और सहयोग मिलता है। प्राथमिक समूह का सबसे अच्छा उदाहरण जिसे परिवार है, जहां परस्पर निकटता और प्रत्यक्ष अंतःक्रिया देखी जा सकती है। गौण समूह, इन समूहों की सदस्य ऐच्छिक होती है। कोई ऐसी व्यावसायिक समूह का सदस्य हो सकता है, ऐसे डॉक्टर, इंजीनियर, शिक्षक, कलाकार आदि। लोग अपनी प्रतिष्ठा, मैत्री आदि मनोविज्ञान आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए गौण समूह का सदस्य बनते हैं। जब उनकी आवश्यकताएं पूरी हो जाती हैं तो वे गौण समूह के बारे में अपनी धारणा जो है बदल भी सकते हैं। अकेला व्यक्ति निर्णय लेते समय कम जोखिम लेता है। दूसरी ओर एक समूह में रहने वाला रहने पर यह दिखाई पड़ता है कि व्यक्ति अधिक जोखिम लेने को तत्पर हो जाता है या फिर हो जाता है। यह पूरा समूह जो है व्यक्ति की अपेक्षा अधिक जोखिम लेता है। अगला कि निसार इसरो तथा डैश का संयुक्त प्रोजेक्ट है, तो ये आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर देखेंगे तो सी सही होगा, ए यानी एन ए एस ए है ना, एन ए एस ए हो जाएगा दोस्तों, है ना। तो आप इसको अच्छे से याद रखिएगा। कार्य, यह अपने तीन वर्षीय मिशन के दौरान बारह दिनों में पृथ्वी की सतह पर चक्कर लगाकर पृथ्वी की सतह, बर्फ की चादर, समुद्री बर्फ के दृश्यों का जो है चित्रण करेगा। भारत आकर सॉरी भारत आकार में तो विश्व में सातवां सबसे बड़ा देश है, ऑप्शन नंबर सी होगा। अब देखिए यहाँ पर दस दिया गया है, जैसे पहला पे आपका रूस, दूसरा पे कनाडा, तीसरा पे आपका संयुक्त राज्य अमेरिका, चौथा पे आपका चीन, पांचवा ब्राजील, छठा देखेंगे तो ऑस्ट्रेलिया, सातवां पे आपका भारत, आठवां पे अर्जेंटीना होता है और नौवां देखेंगे तो कजाकिस्तान, दसवां जो आपका अल्जीरिया होगा। सातवीं पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत अपनाई गई विकास व्यूहरचना है, तो व्यक्त कृषिगत विकास उन्मुख समृद्धि, औद्योगिक विकास उन्मुख समृद्धि, सेवा क्षेत्र विकास उन्मुख समृद्धि, यानी ये सभी आपका जो है सही उत्तर होगा। देखिए सातवीं जो परियोजना है पंचवर्षीय योजना जो आपका उन्नीस सौ पचासी से नब्बे, यह योजना जो आपका जॉन डब्ल्यू मिलर मॉडल पर आधारित है। मुख्य उद्देश्य की बात कर रहे हैं, जिसे समग्र रूप से उत्पादकता को बढ़ा बढ़ाना तथा रोजगार के अधिक अवसर जुटाना। दूसरा आपका है कि साम्य एवं न्याय पर आधारित सामाजिक प्रणाली की स्थापना। तीसरा देखेंगे तो सामाजिक एवं आर्थिक असमानताओं को प्रभावी रूप से कम करना तथा चौथा जो है आपका देसी तकनीकी विकास के लिए सुदृढ़ तैयार करना था। भोजन, काम और उत्पादन का नारा इसी योजना में जो है दिया गया था। इसी योजना में जवाहर रोजगार योजना जैसे महत्वपूर्ण रोज, रोजगार परक कार्यक्रम जो है प्रारंभ किया गया।
इस योजना में सकल घरेलू उत्पाद पाँच परसेंट वार्षिक वृद्धि दर लक्ष्य रखा गया था, जबकि वास्तविक वृद्धि दर जो है आपका सिक्स पॉइंट जीरो टू परसेंट वार्षिक रही थी। अतः यह जो है सफल योजना थी। योजना में प्रति व्यक्ति आय जो है आपका तीन दशमलव छः प्रतिशत जो है प्रति वर्ष की आय से जो है आपका दर से जो है वृद्धि हुआ। पंद्रहवीं ई ए एस शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता किस देश के प्रधानमंत्री ने किया है? आंसर होगा वियतनाम, ऑप्शन नंबर देखेंगे तो बी होगा। देखिए अठारहवीं पूर्वी एशिया शिखर सम्मेलन का आयोजन जकार्ता यानी इंडोनेशिया में सितंबर 2023 में हुआ। इसकी अध्यक्षता जो है इंडोनेशिया ने किया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस शिखर सम्मेलन में भारत का प्रतिनिधि प्रतिनिधित्व जो है किया। उन्नीसवां पूर्वी एशिया शिखर सम्मेलन 2024 का आयोजन जो है लाओस में होगा। अगला कि पेले का संबंध किस देश किस खेल से है? तो ये आपको हो जाएगा फुटबॉल। पूरा नाम की बात करते हैं तो एडसन एरा एरांटिस डो नेमिसे नेम, नेसीमेंटो है। जन्म जो है आपका तेईस अक्टूबर 1940, मृत्यु जो है आपका उनतीस सितंबर सॉरी उनतीस दिसंबर 2022। देश जो है आपका ब्राज़ील हो जाएगा। कर्क रेखा किन किन राज्यों से होकर गुजरता है? तो देखिए आठ राज्यों से होकर गुजरता है, जिसमें से देखेंगे तो आपका गुजरात, झारखंड और त्रिपुरा होगा। पढ़ते हैं इसको अच्छे तरीके से। तो ये कर्क रेखा भारत के आठ राज्यों से होकर गुजरता है। गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। भूमध्य रेखा के उत्तर में साढ़े तेईस डिग्री अक्षांश को कर्क रेखा कहते हैं। रांची कर्क रेखा पर जो है स्थित शहर है। वाटरमैन ऑफ इंडिया कहलाता है कौन? तो Rajendra Prasad, option number B. Tarun Bharat Sangh नामक और आ, नामक गैर सरकारी संगठन के चेयरमैन राजेंद्र राजेंद्र सिंह राजेंद्र सिंह का लोकप्रिय नाम जो है भारत के जल पुरुष है। सुंदरलाल बहुगुणा चिपको आंदोलन उन्नीस सौ तिहत्तर के प्रणेता थे। यह एक अहिंसक आंदोलन था जो वर्ष उन्नीस सौ तिहत्तर में उत्तर प्रदेश के चमोली जिले यानी अब उत्तराखंड में शुरू हुआ था। अब उत्तराखंड में हो गया है। अब इस आंदोलन का नाम जो है चिपको वृक्षों के आलिंगन के कारण जो है पड़ा, क्योंकि आंदोलन के दौरान ग्रामीण द्वारा जो है पेड़ों को गले लगाया गया तथा वृक्षों को काटने यानी कटने से बचाने के लिए जो है उनके चारों ओर मा, मानवीय घेरा बनाए। अब यहाँ पर देख रहे हैं कि इतना बहुत सारा रोड जो है बनाया जा रहा है, फोर लेन सिक्स लेन। जो पुराने पुराने जैसे देखेंगे तो हम लोग के जन्म यानी हमारे पिता के जन्म से पहले का जो पेड़ था अब वो भी दोस्तों आप काट दिया जा रहा है। अब देखिए काट दिया जा रहा है, अलग से पौधा भी लगाएंगे, लेकिन उसको उगने में दस से पाँच साल, लेकिन जो पॉल्यूशन वगैरह भी आप देख रहे हैं किस तरीके से तेज़ी से बढ़ रहा है। और ऐसे देखेंगे तो गर्मी जो लग रहा था पहले मीडियम रेंज में, लेकिन अब देखिए गर्मी अधिक ही लग रहा है। तो कहीं ना कहीं ये सब जो है पर्यावरण वातावरण में जो है चेंज हो रहा है, ये सब पेड़ कटाई की वजह से हो रहा है। लेकिन अब कर भी क्या सकते हैं, जनसंख्या इतनी तेज़ी से बढ़ रहा है तो कहीं ना कहीं ये सब भी करना ही पड़ेगा, बट दिक्कत है, पेड़ कटा जा रहा है बहुत ज़्यादा। अगला कि इसके अलावा इन्हें चिपको का नारा पारिस्थितिकीय अस्थायी गर्भ अस्थायी अर्थव्यवस्था है गढ़ने के लिए जो है जाना जाता है। अगला है कौन सा मंत्रालय खेल पुरस्कार के सम्मान से जुड़ा है? आंसर होगा युवा मामलों और खेल मंत्रालय, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। देखिए भारत का विश्वविद्यालय अनुदान आयोग केंद्रीय सरकार का एक आयोग है जो विश्वविद्यालयों को मान्यता देता है। यही आयोग सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय एवं महाविद्यालय को अनुदान भी प्रदान करता है। भारतीय विश्वविद्यालय संघ का मुख्यालय नई दिल्ली में स्थित है। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग की स्थापना उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में हुआ था। उत्पादन संभावना परिधि के अंदर स्थित बिंदु कौन सा है? तो साध्य होता है पर कुशल नहीं। ऑप्शन नंबर देखेंगे तो ए राइट होगा। भारतवर्ष में जल यानी प्रदूषण निरोध एवं नियंत्रण अधिनियम किस वर्ष में जो है पारित किया गया था? उन्नीस सौ चौहत्तर में, ऑप्शन नंबर डी होगा। देखिए वायु प्रदूषण रोकथाम नियंत्रण अधिनियम उन्नीस सौ इक्यासी में पारित किया गया था। पर्यावरण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी में, वन्यजीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर में। अगला है कि वर्ग संघर्ष की अवधारणा किसने दिया था? तो कार्ल मार्क्स। जन्म जो है पाँच मई अठारह सौ अठारह में जर्मनी में। कार्ल मार्क्स हीगल के विचारकों से प्रभावित थे। मार्क्स के अनुसार विश्व अशांति एवं असंतोष का कारण जो है गरीबों एवं अमीरों के मध्य वर्ग जो है संघर्ष ही है। मृत्यु होली फैमिली दास, सॉरी माफ करिएगा दोस्तों, यहाँ पर पुस्तक लिखा गया है। पुस्तक की बात करते हैं, मृत्यु नीचे लिखा गया है। पुस्तक जो आपका holy family, Das Kapital, the poverty of philosophy, ये सब जो है उनकी पुस्तक है। मृत्यु जो है आपका अठारह सौ तिरासी में जो है इनका मृत्यु हो गया है। चलिए अगला हमारा पॉइंट है, बोला कि हर्बर्ट स्पेंसर जन्म जो है आपका सत्ताईस अप्रैल अठारह सौ बीस में डर्बी में हुआ था। सिद्धांत, समाज का स्वायवी सिद्धांत, सामाजिक उद्विकास का सिद्धांत, सामाजिक डार्विनवाद। इनकी पुस्तक जो है द आपका principle, the principle of sociology, Emile Durkheim देख लेते हैं। प्रमुख रचनाएं समाज में श्रम विभाजन अठारह सौ तिरानवे, समाजशास्त्र की पद्धति के नियम अठारह सौ पंचानवे, आत्महत्या अठारह सौ संतानवे, धार्मिक जीवन के आरंभिक स्वरूप उन्नीस सौ बारह, शिक्षा तथा समाजशास्त्र उन्नीस सौ तेईस, समाजशास्त्र तथा दर्शनशास्त्र उन्नीस सौ चौबीस, शिक्षा नीति उन्नीस सौ पच्चीस, फ्रांस में शिक्षा शास्त्र का उद्विकास उन्नीस सौ अड़तीस आदि। समाजशास्त्र में योगदान, देखिए, समाजशास्त्र में मनोविज्ञान, सॉरी, समाजशास्त्र में वैज्ञानिक विधि का प्रयोग, समाजशास्त्र की अध्ययन वस्तु का निर्धारण, अपराध की नई व्याख्या, श्रम विभाजन का सिद्धांत आदि। मृत्यु जो है आपका 15 नवंबर 1917, मैक्स वेबर। जन्म जो है आपका पंद्रह अप्रैल, सॉरी, बारह अप्रैल अठारह सौ चौंसठ जर्मनी में हुआ है। रचनाएं की बात करते हैं, the Protestant Ethic and the spirit of capitalism, capitalism 1905, the religion of India 1916, the religion of China 1916, the Hindu social system 1950 आदि। नौकरशाही सिद्धांत वेबर का सिद्धांत है। मृत्यु की बात करते हैं 14 जून 1920 जो है सही होगा। ये आपका मैथ का क्वेश्चन है। आगे हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 89, बोला कि कटी जली एवं कच्ची सतहों पर कौन से सूक्ष्मजीवी जो है पनपते हैं? तो ये आपको हो जाएगा स्टेफाई, स्टेफाई लोकोकाई हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है डी होगा। कच्चे चावल में भी सीरस यानी बैसिलस, बैसिलस सीरस नामक बैक्टीरिया मौजूद होते हैं। ऐसे में अगर उन चावलों को कच्चा खाया जाए तो शरीर में फूड पॉइजनिंग की समस्या जो है पैदा करती हैं। आंत्र ज्वर साल्मोनेली टाइफो, टाइफोसा नामक जीवाणु से होता है, इसे आंत का बुखार कहते हैं। यह रोग पानी की गंदगी से होता है। इसमें रोगी को तेज बुखार एवं सिरदर्द बना रहता है। इसके चिकित्सा के लिए क्लोरोमाइसिटीन औषधि का उपयोग किया जाता है। कुष्ठ रोग एक संचार, संचारशील रोग है जो माइको माइकोबैक्टीरियम लेप्रे जीवाणु से फैला, फैलता है। इसके रोकथाम के लिए डेप्सोन, डेप्सोन क्लो, क्लोफा, क्लोफाजिमिन, उसके बाद रेफे, रेफेमिसिन दवा का उपयोग किया जाता है। और सिफिलिस का रोग कारक है ना, रोग का कारक जो है आपका ट्रेपोनेमा पैलिडम है। इसका संक्रमण मुख्यतः जनन अंगों पर होता है। गोनोरिया रोग का कारण जो है आपका नाइसेरिया गोनोरियाई रोग है। यह भी जनन से संबंधित रोग है। इसमें एंटीबायोटिक औषधि का प्रयोग करना चाहिए। क्लोस्ट्रिय, क्लोस्ट्रीडियम बोटुनियम, बोटुलिनम एक जीवाणु है। भारत के केंद्रीय सतर्कता आयोग का मुख्य कार्य क्या है? तो देखिए, लोक सेवकों के विरुद्ध मामलों की जांच पड़ताल करना, ऑप्शन नंबर डी होगा। स्थापना जो है उन्नीस सौ चौंसठ में हुआ है। इनकी यानी इसकी स्थापना संस्था संथानम समिति के सिफारिश के आधार पर किया गया है। सतर्कता के क्षेत्र में केंद्रीय सरकारी एजेंसियों को सलाह तथा मार्गदर्शन देने हेतु स्थापना की गई है। नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा तीन सदस्यीय समिति के सिफारिश पर होती है। अध्यक्ष प्रधानमंत्री हो जाएंगे और सदस्य लोकसभा में विपक्ष के नेता और केंद्रीय गृह मंत्री। कार्यकाल जो है चार या फिर पैंसठ वर्ष की जो पहले हो जाए, पैंसठ वर्ष। राष्ट्रपति केंद्रीय सतर्कता आयुक्त और अन्य आयुक्तों को उनके पद से निम्नलिखित में से किसी भी आधार पर हटाया जा सकता है। केंद्र सरकार की निगाह में नैतिक चरित्र चरित्रहीनता के आधार पर किसी अपराध में दोषी पाया दोषी पाया गया हो, यदि वह अपने कार्यकाल कार्यक्षेत्र के बाहर से किसी प्रकार के लाभ के पद ग्रहण करता है। कार्य केंद्र सरकार के किसी केंद्र सरकार के निर्देश पर ऐसे किसी विषय की जांच करना जिस जिसमें केंद्र सरकार या इसके इसके किसी प्राधिकरण के किसी कर्मचारी द्वारा भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम उन्नीस सौ अठासी के तहत कोई अपराध अपराध किया गया हो। केंद्रीय सत, केंद्रीय सरकार द्वारा भेजे गए किसी संदर्भ पर जांच करना अथवा करवाना। केंद्रीय सरकार तथा इसके संगठनों को ऐसे मामलों पर सलाह देने देना जो इनके द्वारा जो है आयोग को भेजा जाए। वर्तमान में भारत के केंद्रीय सतर्कता आयुक्त प्रवीण कुमार श्रीवास्तव हैं। अर्थशास्त्र को जिस अध्ययन के रूप में श्रेष्ठता परिभाषित किया जाता है वो आपका पूछ रहा है, तो इसका आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर देखेंगे तो सी होगा। किस प्रकार समाज अपने समिति साधनों का प्रबंधन करे। अर्थशास्त्र के जनक जो है एडम स्मिथ को माना जाता है। इनकी पुस्तक द वेल्थ ऑफ नेशंस प्रकाशित जो है उन्नीस सत्रह सौ छिहत्तर में हुआ है। जब आयोडीन, एक सेकेंड, जब आयोडीन घोल के कुछ बूंदों को चावल के पानी में मिलाया जाता है तो घोल नीला काला हो जाता है। यह इंगित करता है कि चावल के पानी में शामिल हैं। तो स्टार्च यानी मंड हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी होगा। देखिए वसा ग्लिसरॉल एवं वसीय अम्ल का एक एस्टर होता है। इसमें कार्बन, हाइड्रोजन एवं ऑक्सीजन विभिन्न मात्राओं में उपस्थित होती है। एक ग्राम वसा में नाइन दशमलव थ्री किलो कैलोरी ऊर्जा जो है उत्पन्न होती है। शरीर में इसका संश्लेषण जो है माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। वसा का कार्य, यह शरीर को ऊर्जा जो है प्रदान करता है। यह त्वचा के नीचे जमा होकर शरीर के ताप को बाहर नहीं निकलने देता है। यह शरीर के विभिन्न अंगों को चोटों से बचाता है। प्रोटीन की बात करते हैं तो प्रोटीन शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग जे बर्जिलियस ने किया था। यह जटिल कार्बनिक यौगिक है जो 20 अमीनो अम्ल से मिलकर बने होते हैं। प्रोटीन के प्रकार देखिए, सरल प्रोटीन वे प्रोटीन जो केवल अमीनो अम्ल के बने होते हैं सरल प्रोटीन कहलाते हैं। उदाहरण एल्ब्यूमिन्स, ग्लोब्यूलिन्स, हिस्टोन आदि। संयुक्ति संयुग्मी प्रोटीन वे प्रोटीन जिनके अणुओं के साथ समूह भी जुड़े रहते हैं संयुग्मी प्रोटीन कहलाते हैं। उदाहरण क्रोमोप्रोटीन, ग्लाइकोप्रोटीन आदि। व्युत्पन्न प्रोटीन वे प्रोटीन जो प्राकृतिक प्रोटीन के जटिल अपघटन से बनते हैं व्युत्पन्न प्रोटीन कहलाते हैं। उदाहरण जो है आपका प्रोटीन्स, पेप्टोन और पेप्टाइड आदि हो जाएगा। तेल की पतली फिल्म से परावर्तित श्वेत प्रकाश में रंग दिखाई देने का कारण क्या है? तो ये आपका व्यक्तिगत हो जाएगा ऑप्शन नंबर, सॉरी व्यक्तिकरण हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। प्रकाश तरंगों का व्यक्तिकरण, देखिए प्रकाश तरंगों के व्यक्तिकरण का सिद्धांत प्रकाश के तरंग प्रकृति की पुष्टि करता है। और थॉमस यंग ने सर्वप्रथम 1801 ईस्वी में प्रकाश के व्यक्तिकरण को प्रयोगात्मक रूप से दर्शाया है। दो स्वतंत्र प्रकाश स्रोतों से निकल निकली प्रकाश तरंगों में व्यक्तिगत की घटना नहीं पाया जाता है। जब समान आवृत्ति व समान आयाम की दो प्रकाश तरंगे जो मूलतः एक ही प्रकाश स्रोत यानी किसी माध्यम में एक ही दिशा में संचालित होती हैं तो माध्यम के कुछ बिंदुओं पर प्रकाश की तीव्रता अधिकतम व कुछ बिंदुओं पर तीव्रता न्यूनतम या शून्य पाई जाती है। इस घटना को ही प्रकाश तरंग का व्यक्तिकरण कहते हैं। उदाहरण दिया गया है, जैसे जल की सतह पर फैली हुई मिट्टी के तेल की परत पर सूर्य का प्रकाश में रंगीन दिखाई देना, साबुन के बुलबुलों का रंगीन दिखाई देना, इसे प्रकाश का विवर्तन दिया गया है। प्रकाश के विवर्तन के कारण ही दूरदर्शी में तारों के प्रतिबिंब तीक्ष्ण बिंदुओं की तरह दिखाई न देकर अस्पष्ट धब्बों की तरह दिखाई देते हैं। अगला है कि ध्वनि तरंगों की तरंग दैर्ध्य प्रकाश के तरंग दैर्ध्य की तुलना में बहुत अधिक होती है। प्रकाश तरंगों का ध्रुवण, देखिए जब प्रकाश तरंग के कंपन प्रकाश संरचना की दिशा में लंबवत तल में एक दिशा में हो तो इसे ध्रुवित प्रकाश तथा इस घटना को ध्रुवण कहा जाता है। देखिए साधारण प्रकाश में प्रकाश प्रकाश तरंग का कंपन प्रकाश संरचना की दिशा लंबवत तल में प्रत्येक दिशा में समान रूप से होता है, इसे अध्रुवित प्रकाश कहा जाता है। जैसे विद्युत बल्ब, ट्यूब लाइट, मोमबत्ती, लाइट, लालटेन आदि से उत्सर्जित प्रकाश। प्रकाश का वर्ण विक्षेपण, जब सूर्य का प्रकाश किसी प्रिज्म से गुजरता है तो यह अपवर्तन के पश्चात प्रिज्म के आधार की ओर झुकने के साथ साथ विभिन्न रंगों के प्रकाश में बट जाता है। इस प्रकार से प्राप्त रंगों के समूह को वर्णक्रम कहते हैं तथा प्रकाश के इस प्रकार अवयवी रोगों में विभक्त होने की क्रिया को जो है वर्ण विक्षेपण कहते हैं। कौन से क्षेत्र स्वयं स्वयं पोर्टल से संबंधित है? तो ये आपको जगह शिक्षा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए सही होगा, शिक्षा। देखिए आमने सामने की अंतःक्रिया के संदर्भ में व्यवहार के अध्ययन को डैश कहते हैं। व्यवहार के अध्ययन को डैश कहते हैं, तो ऑप्शन नंबर देखिए आपका बी सही होगा। आमने सामने के अंतःक्रिया के संदर्भ में व्यवहार के अध्ययन को सूक्ष्म समाजशास्त्र कहते हैं। देखिए समाजशास्त्र दिया गया है, जैसे व्यष्टि समाजशास्त्र आमने सामने की अंतःक्रिया को द्वारा क्रिया के द्वारा व्यवस्थाओं का अध्ययन कहलाता है या फिर करता है। समष्टि समाजशास्त्र बड़े समूहों संगठनों के माध्यम से समग्र सामाजिक व्यवस्थाओं का अध्ययन करता है। जब दो या दो से अधिक व्यक्ति एक दूसरे के संपर्क में आते हैं तब अंतःक्रिया शुरू हो जाती है। अंतःक्रिया द्वारा व्यक्तियों के मध्य विचारों या भावों का आदान प्रदान होता है और वे एक दूसरे को प्रभावित करते हैं, इसे ही अंतःक्रिया कहते हैं। अंतःक्रिया में एक व्यक्ति द्वारा जाने वाली क्रिया दूसरे के लिए उत्तेजना के रूप में कार्य करती है और दूसरा उस क्रिया का विशेष अर्थ लगाकर प्र, प्र, प्रत्युत्तर के रूप में जो क्रिया करता है उसे जो है अनुक्रिया कहते हैं। ये आपका बोला कि एक दिन को विश्व कैंसर दिवस के रूप में जाना जाता है, यानी कौन से दिन को? तो चार फरवरी। चार जनवरी को लुइस ब्रेल दिवस, चार मार्च को राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस, चार दिसंबर को नौसेना दिवस और दो फरवरी को विश्व आर्द्रभूमि दिवस के रूप में मनाते हैं।
पुरुषों में चक्का डिस्कस का वजन होता तो आपका दो kilogram option number B right होगा। प्राचीन ओलंपिक की एक प्राचीन प्राचीन ओलंपिक की स्पर्धा डिस्कस थ्रो में एक प्रतियोगी एक भारी डिस्कस फेंकता है। इसे 708 ईसा पूर्व प्राचीन ग्रीक जो कि पेंथॉल पेंटाथलॉन में शामिल किया गया था। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की जनसंख्या थी तो आपका एक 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 हज़ार उनतीस मिलियन ऑप्शन नंबर डी। 2001 की जनगणना के अनुसार भारत की जनसंख्या आपका देखिए इतना दिया गया, अर्थात लगभग देखेंगे तो आपका एक हज़ार उनतीस मिलियन हो जाएगा। भारत में सर्वप्रथम जनगणना जो है अठारह सौ बहत्तर में शुरू हुआ है। भारत में अठारह सौ इक्यासी ईस्वी में जो है प्रत्येक दस बार जो है नियमित नियमित अगर बोलेंगे तो अठारह सौ इक्यासी, शुरुआत की बोलेंगे तो अठारह सौ बहत्तर आपका हो जाएगा। अगला है क्वाड में कौन से चार देश जो है समाविष्ट किए गए थे? तो आंसर होगा यूएसए, जापान, भारत, ऑस्ट्रेलिया, ऑप्शन नंबर डी होगा। और यहाँ पर देखेंगे तो क्वाड की अवधारणा औपचारिक रूप से सबसे पहले 2007 में जापान के पूर्व प्रधानमंत्री शिंजो आबे द्वारा प्रस्तुत किया गया था। हालांकि चीन के दबाव में ऑस्ट्रेलिया के पीछे हटने के कारण जो है इसे आगे नहीं बढ़ाया जा सका। शिंजो आबे द्वारा 2012 में हिंद महासागर के प्रशांत महासागर तक समुद्री सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए ऑस्ट्रेलिया, भारत, जापान और अमेरिका को शामिल करते हुए एक डेमोक्रेटिक सिक्योरिटी डायमंड स्थापित करने का विचार जो है प्रस्तुत किया गया। क्वाड समूह की औपचारिक स्थापना जो है 2017 में हुआ है। आखिरी प्रश्न है इस सेट का, भारत के किस राज्य में कटी बिहू महोत्सव जो है आयोजित किया जाता है? तो आंसर होगा असम, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। असम के प्रमुख त्यौहार जैसे अम्बुबाची, पूर्व का महाकुंभ, देहिंग पटकाई, माजुली, बेसुग। मिजोरम में मनाया जाने वाला त्यौहार जो आपका चापचारकूट है। सिक्किम में मनाए जाने वाले त्यौहार सागा दाबा, उसके बाद पांग लहोपसोल, अंतर्राष्ट्रीय फूल महोत्सव। और अरुणाचल प्रदेश में मनाए जाने वाला त्यौहार देखेंगे तो लोसार, न्यूकुम, बेरी बूट लोक है। तो दोस्तों ये आपका यहीं पर जो है सेट समाप्त होता है। और इसके पहले का मैंने बिहार दरोगा का question bank बहुत सारा अपलोड भी कर दिया है, तो आप उसको जा करके रिवीजन के तौर पर देख सकते हैं। तो चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं एक नए सेट में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।